आप सब लोग ने क्रिकेट का मैच तो देखा होगा और एक क्रिकेट के मैच में कितने सारे इंटरेस्टिंग इवेंट्स होते हैं। कभी किसी बॉल पे बैट्समैन छक्का मारता है, कभी किसी बॉल पे बैट्समैन चौका मारता है, कभी किसी बॉल पे बैट्समैन आउट हो जाता है, विकेट आ जाता है एंड फाइनली एक टीम एक स्कोर तैयार करती है जिसको दूसरी टीम चेस करना स्टार्ट करती है। अब इतने सारे डेटा को अगर मैं एक बार में समझना चाहूं, एक बार में एनालाइज करना चाहूं, एक बार में रिप्रेजेंट करना चाहूं। हेलो बच्चों, welcome to the most wanted concept series. बच्चों, इस सीरीज का टारगेट ही है कि हम कुछ ऐसे टॉपिक्स का पर्दाफाश कर सके जिन्होंने ना जाने कितने नीट और JEE एस्पिरेंट्स को परेशान करके रखा हुआ है। और आज के सेशन में हम एक ऐसे टॉपिक पे कार्रवाई करेंगे जिसका नाम है ग्राफ्स। अब बच्चों, जब आप ग्राफ्स की बात करते हैं तो सबसे पहला प्रश्न जो आपके दिमाग में आना चाहिए वो है कि हम ग्राफ्स पढ़ते क्यों हैं, हम ग्राफ्स बनाते क्यों हैं। तो इस बात को समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। आप सब लोग ने क्रिकेट का मैच तो देखा होगा और एक क्रिकेट के मैच में कितने सारे इंटरेस्टिंग इवेंट्स होते हैं। कभी किसी बॉल पे बैट्समैन छक्का मारता है, कभी किसी बॉल पे बैट्समैन चौका मारता है, कभी किसी बॉल पे बैट्समैन आउट हो जाता है, विकेट आ जाता है एंड फाइनली एक टीम एक स्कोर तैयार करती है जिसको दूसरी टीम चेस करना स्टार्ट करती है। अब इतने सारे डेटा को अगर मैं एक बार में समझना चाहूं, एक बार में एनालाइज करना चाहूं, एक बार में रिप्रेजेंट करना चाहूं, तो मैं बना सकता हूं दोनों टीम्स का एक ग्राफ और इस ग्राफ से पता कर सकता हूं कि कब कौन सी टीम लीड कर रही थी, कब कौन सी टीम पीछे रह गई थी, कब कौन सी टीम क्या परफॉर्म कर रही थी, कब कौन सा विकेट गिरा एंड फाइनली जीत किसकी हुई। तो बच्चों, ग्राफ का मेन मकसद ही है कि हम एक बड़े से डेटाबेस को रिप्रेजेंट कर सकते और उसको एक बार में एनालाइज कर सके। तो जब भी हम कभी किसी ग्राफ को ड्रॉ करते हैं, हम ग्राफ हमेशा दो एक्सिस के बीच में बनाते हैं। एक एक्सिस होती है जिसको हम कहते हैं वाई एक्सिस और एक एक्सिस होती है जिसको हम कहते हैं एक्स एक्सिस। एक्स एक्सिस पे हम वो क्वांटिटी रखते हैं जिसको हमें चेंज करना होता है। सो एक क्वांटिटी जिसको हम चेंज करना चाहते हैं वो यूजुअली एक्स एक्सिस पे होती है। जैसे मान लीजिए आप वोल्टेज का करंट के साथ ग्राफ बना रहे हैं, तो अगर आप करंट चेंज करना चाहते हैं तो करंट को आप एक्स एक्सिस पे रखेंगे। या आप मान लीजिए वेलोसिटी का टाइम के साथ ग्राफ बना रहे हैं, तो अगर आप टाइम को चेंज करना चाहते हैं तो आप एक्स एक्सिस पे टाइम को रखेंगे। तो quantity which is changed, quantity जिसको चेंज किया जाता है वो हम एक्स पे रखते हैं। एंड सिमिलरली जिस क्वांटिटी को हम ऑब्जर्व करते हैं, जैसे मान लीजिए हमने पढ़ना स्टार्ट किया और उससे हमारे मार्क्स कितने बढ़े, तो हम पढ़ना स्टार्ट किया, कितने घंटे हम पढ़ाई कर रहे हैं वो हम रखेंगे एक्स एक्सिस पे, और कितने मार्क्स का प्रोग्रेस होना स्टार्ट हुआ वो हम हमेशा बनाएंगे वाई एक्सिस पे। तो जिसको हम चेंज करते हैं उसको एक्स पे, और जिसको हम ऑब्जर्व करते हैं, the quantity that is observed, जिसको हम ऑब्जर्व करना चाहते हैं उसको हम हमेशा वाई एक्सिस पे बनाते हैं।
और जैसी y और x quantity बन जाती है, जैसी हमें पता चल जाता है, तो उनके बीच में जो भी रिश्ता होता है उससे डिसाइड होता है कि उनका ग्राफ कैसा बनेगा। हमारी क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू पे कैसे डिपेंड करती है, उससे डिसाइड होता है कि उनका ग्राफ किस तरीके का बनना स्टार्ट होगा। इसलिए जब भी y is will be a function of x, वो डिसाइड करेगा कि फंक्शन कैसा था और रिलेशन कैसा था, और रिलेशन ऑफ फंक्शन ही डिसाइड करेंगे कि फाइनली आपका आउटपुट ग्राफ कैसा होगा। तो बच्चों ग्राफ बड़ा बेसिक सी चीज होती है, सबको समझ में आती है कि दो एक्सेस के बीच में बनाया जाता है और क्यों बनाया जाता है। लेकिन हम जब फिजिक्स में बात करते हैं, मोशन में बात करते हैं, तो मोशन के अंदर हमारे जो ग्राफ्स होते हैं उसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें होती है, जरा उनके बारे में चर्चा करते हैं। तो हमेशा हमें ग्राफ में दो इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में बात करनी है, और मैं पहली इंपॉर्टेंट चीज आपको यहां पे बता रहा हूं, that is the slope of the graph. अब जब भी मैं वर्ड कहता हूं स्लोप, तो आपके दिमाग में क्या आता है? आपके दिमाग में आना चाहिए एक चढ़ान या एक ढलान या एक सपाट सी रोड। तो जब भी आपको फील होता है कि सर मैं पुल पे चढ़ गया या मैं पुल से उतर गया या मैं पुल के टॉप पे चल रहा हूं, तो ऐसी कंडीशन में आपको स्लोप की बढ़िया फीलिंग आती है। तो जब भी मैं कहता हूं बच्चों से स्लोप का मतलब क्या होता है, तो आप स्लोप को हिंदी में चढ़ान या स्लोप को हिंदी में ढलान, डिपेंडिंग आप कहां पर हैं, ढलान, या आप उसको सपाट भी कह सकते हैं, सपाट भी कह सकते हैं। और जब भी हम स्लोप को डिसाइड करेंगे तो हम हमेशा टेन थीटा से बताने की कोशिश करेंगे। तो it is always represented by tan theta, that is the angle का टेंजेंट, एंगल का टेंजेंट, उसको हम टेन थीटा कहेंगे। अब इमेजिन करिए एक y का x के साथ ग्राफ है, एक y का x के साथ ग्राफ है, और इसमें ऐसा कुछ ग्राफ बन गया, सीधा सपाट ग्राफ बन गया। तो अगर कभी सपाट ग्राफ बन गया तो इसको कहते हैं स्लोप जीरो। स्लोप जीरो, अगर आप टेन जीरो रखेंगे तो टेन जीरो ही आएगा। सिमिलरली अगर मान लीजिए ग्राफ कभी ऐसा खड़ा हुआ बन गया, ऐसे सपाट की जगह ऐसे दीवार जैसा बन गया, तो दीवार जैसे ग्राफ को हम लोग टेन नाइंटी कहते हैं, और टेन नाइंटी को हम लोग इनफाइनाइट स्लोप भी कहते हैं या नॉट डिफाइंड भी कहते हैं, वन बाय जीरो, राइट। तो इनफाइनाइट और जीरो ये दोनों आपको दिख रहे होंगे। सिमिलरली अगर मैं एक ग्राफ ऐसा बनाऊं जिसके अंदर मैं आपको पॉजिटिव स्लोप, नेगेटिव स्लोप सारी दिखा पाऊं, तो चलो वो एक बार कोशिश करते हैं। लेट से मैंने ऐसा ग्राफ बनाया, अगर ऐसा ग्राफ आया है y और x के बीच में, तो इसका मतलब यहां पर आपकी जो स्लोप है वो लगातार पॉजिटिव रही है। सिमिलरली अगर मैं ऐसे भी बनाऊं तो भी स्लोप पॉजिटिव है, लेकिन जैसे ही मैंने ऐसे बनाना स्टार्ट कर दिया तो ये ढलान की फीलिंग आनी हो गई, चालू हो गई, तो यहां पर स्लोप नेगेटिव आना स्टार्ट हो चुका है।
तो आपको स्लोप पॉजिटिव और स्लोप नेगेटिव बहुत अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। और अगर टेन थीटा के रिस्पेक्ट में समझे तो टेन थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है और टेन थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है। इस वजह से आपके slope positive negative tan theta से भी पता चल जाते हैं। लेकिन what will happen if it is not a straight line? अगर मान लीजिए कोई कर्व आना स्टार्ट हो गया तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है बच्चों? ऐसी कंडीशन में जो आपकी स्लोप होती है वो स्लोप लगातार वेरी करती रहती है। तो the slope is always variable. आपकी स्लोप लगातार वेरी करती रहती है भाई साहब, लगातार चेंज करती रहती है। और आप चेक भी कर सकते हैं। तो ऐसे इसके ऊपर खड़े हो जाइए और एक बार चढ़ना स्टार्ट करिए तो आपको पता चलेगा कि शुरू में चढ़ना तो आसान है, लेकिन एंड में आप बड़ा स्ट्रगल करेंगे, आपको बड़ी दिक्कत आएगी। इसका मतलब इसकी स्लोप लगातार चेंज होती जा रही है। और अगर स्लोप लगातार चेंज होती जाती है तो ऐसे में स्लोप को किसी पॉइंट पे डिफाइन किया जाता है और इसको डिफाइन करने के लिए एक टेंजेंट ड्रॉ किया जाता है। सो let's say किसी भी पॉइंट को अगर मैं डिफाइन करूं, यहां पे पी पॉइंट पे स्लोप को डिफाइन करूं, तो मैं सबसे पहले पी पॉइंट पे बनाऊंगा एक टेंजेंट। अब बच्चों टेंजेंट का मतलब तो आप लोग जानते होंगे, ऐसा एक लाइन जो किसी भी कर्व को छू के निकल जाए, बाल बाल बचे टाइप का, छू के निकल जाए, टच करके निकल जाए, ऐसे प्रकार की चीज को टेंजेंट कहते हैं। और इसी टेंजेंट से आपको स्लोप मिल जाता है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि जैसे स्ट्रेट लाइन का अगर ग्राफ बनेगा तो आपको स्लोप लिखने के लिए कोई भी y के चेंज को कोई भी x के चेंज से डिवाइड कर लेना है। तो आप tan theta चाहे यहां लिखें, चाहे बीच में कहीं लिखें, चाहे पीछे कहीं लिखें, वो tan theta एक सा ही आएगा। तो आप delta y by delta x का इस्तेमाल कर सकते हैं, delta y by delta x। तो इसमें जब tan theta लिखूंगा तो वो लिख दूंगा delta y by delta x, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहां पर अगर आप delta y by delta x लिखेंगे तो आपको एवरेज स्लोप मिलेगी, लेकिन आपको एक्चुअल स्लोप चाहिए उसी पॉइंट पर, तो आपको बहुत छोटे y को बहुत छोटे x से डिवाइड करना पड़ेगा, बहुत छोटे से ट्रायंगल को बना के। तो यहां पर एक बहुत छोटा सा ट्रायंगल बनेगा, इमेजिन करिए, और उस बहुत छोटे से ट्रायंगल में सामने होगा छोटा सा y का चेंज, नीचे होगा छोटा सा x का चेंज, और उसी से तैयार होगा एग्जैक्ट p पॉइंट का स्लोप, दैट इज कैलकुलस। तो tan थीटा से तैयार होगा dy by dx, right. तो इसी को हम लोग डिफरेंशिएशन कहते हैं या डिफरेंशियल कैलकुलस भी कहते हैं। तो पहली बात आपको जो ध्यान रखनी है वो है किसी भी ग्राफ का स्लोप। स्लोप पॉजिटिव कैसा दिखता है, नेगेटिव कैसा दिखता है, स्लोप जीरो कैसा दिखता है, स्लोप इनफाइनाइट कैसा दिखता है और स्लोप वेरिएबल कैसा दिखता है, और वेरिएबल स्लोप में हम dy by dx की मदद से कैसे स्लोप को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब बच्चों पहला पॉइंट अगर तुम्हें ग्राफ में समझ में आया तो तैयार हो जाओ दूसरे पॉइंट के लिए। And the second point is called the area under the graph.
किसी भी ग्राफ के नीचे का एरिया। तो अगर आप एक छाता लेके बारिश में खड़े हैं तो आप कितने एरिया में प्रोटेक्टेड हैं, उसी एरिया को हम लोग कहेंगे एरिया अंडर द छाता। एरिया अंडर द छाता, जिसमें बारिश की बूंद नहीं आएगी या बारिश आपको नहीं टच कर पाएगी, that is called area under the छाता। सिमिलरली हर ग्राफ के नीचे का एक एरिया होता है और उसी को कहते हैं एरिया अंडर द ग्राफ। तो अगर मैं वापस से एक y का x के साथ ग्राफ बनाऊं और लेट से मैं ग्राफ को अभी बिल्कुल सीधा बना रहा हूं, सपाट ग्राफ बना रहा हूं, सीधा ग्राफ बना रहा हूं, तो ऐसे में अगर मैं आपसे पूछूं कि भैया एक काम करो मुझे जरा एरिया बताओ, तो आप क्या पूछोगे? सर कहां से कहां तक का? तो एरिया बताओ मुझे x1 से x2 तक का। तो x1 से x2 तक का एरिया निकालना यहाँ पे बहुत आसान है, सीधा y की वैल्यू यहाँ यूज करेंगे, लेट से y नॉट। तो y नॉट अगर यूज किया तो ये एरिया निकालना कैसे निकालेंगे? Sir by the formula of rectangle. Rectangle में ये लंबाई कितनी हो गई? ये हो गई डेल्टा x, और ये लंबाई कितनी हो गई? ये लंबाई हो गई y नॉट। तो एरिया निकल के आ गया बच्चों y naught into delta x, right, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन सिमिलरली अगर मैं मानूं कि y और x का ग्राफ अगर एक स्ट्रेट लाइन है और फिर आपको एरिया निकालना है, तो ऐसे में आप क्या करोगे? अगेन दो बार x पूछोगे, सर x1 से लेकर कहां तक का, x2 तक का, और सर आपको कौन सा एरिया चाहिए? मुझको ये एरिया चाहिए। तो ये एरिया निकालने के लिए क्या करोगे? सर मेरे को आ, देखना पड़ेगा इस बार, या तो मैं इसको ट्राइंगल और रेक्टेंगल डिवाइड करके बनाऊं या मैं इसको ट्रपेजियम के फॉर्मूले से बनाऊं, राइट। तो आप यहां पे एक y1 पूछोगे मुझसे, यहां पे एक y2 पूछोगे मुझसे, या निकालोगे फंक्शन से, और फिर फाइनली ट्रपेजियम का फॉर्मूला लगाओगे। तो इस बार एरिया का फॉर्मूला क्या बनेगा बच्चों? एरिया का फॉर्मूला बनेगा half sum of two parallel sides, sum of two parallel sides, that is y1 plus y2 into width या ब्रेड्थ, into width या हाइट। हाइट कितनी दिखेगी यहां पे? डेल्टा x, राइट। तो आपके पास जो फॉर्मूला तैयार होगा एरिया का फॉर अ ट्रपेजियम, वो कुछ इस तरीके का तैयार होगा। मैं इसको y एवरेज भी लिख देता हूं, y1 plus y two by two, मैं इसको क्या लिख देता हूं? Y एवरेज। तो y average into delta x। तो अगर y सीधा है तो y इंटू डेल्टा x, लेकिन y अगर टेढ़ा जा रहा है, स्ट्रेट लाइन आ रही है, तो y average into delta x, right. But क्या होगा अगर हम इसी ग्राफ में थोड़ा और चेंजेस कर दें? लेट से मैं कर्वेचर बनाना स्टार्ट कर दूं, तो देखो स्ट्रेट लाइन में, सिपाट सपाट लाइन में तुम सीधा सीधा एरिया निकाल लेते हो, ऐसी लाइन में तुम ट्रपेजियम या ट्रायंगल के फॉर्मूले लगा के एरिया निकाल लेते हो, लेकिन ऐसे में एरिया निकालने के लिए अगेन यू नीड कैलकुलस। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, ऐसे में हम यहां तक से यहां तक का एरिया निकालने के लिए, x1 से x2 तक का एरिया निकालने के लिए छोटे छोटे स्ट्रिप्स कंसिडर करते हैं, और वो छोटे छोटे स्ट्रिप्स को हम इमेजिन करते हैं कि ऐसे कितने स्ट्रिप्स होंगे, इनफाइनाइट स्ट्रिप्स होंगे। उतने मैं बना नहीं सकता, बट आपको फील करना है कि ऐसे इनफाइनाइट स्ट्राइप्स होंगे और इन इनफाइनाइट स्ट्राइप्स को हम जोड़ेंगे। और बच्चों जब भी आपको ऐसे इनफाइनाइट वाली चीजें जोड़नी होती है, then you use integral calculus.
तो हम क्या करेंगे, हम किसी एक स्ट्रिप का एरिया लिखने की कोशिश करेंगे और स्ट्रिप का एरिया क्या होगा, बहुत छोटा सा डीए। तो एक स्ट्रिप पकड़ लेते हैं, लेट्स से ये वाली स्ट्रिप, इस स्ट्रिप का एरिया लिखने की कोशिश करते हैं तो स्ट्रिप की हाइट मान लेते हैं वाई और इस स्ट्रिप की चौड़ाई मान लेते हैं डीएक्स। तो बेटा इसका एरिया तैयार हो जाएगा वाई डीएक्स। और ऐसे छोटे छोटे एरिया, छोटी छोटी स्ट्राइप्स को अगर मैं जोड़ूं तो उसके लिए मुझे करना पड़ेगा integration from x one to x two. तो पहले तो आपको समझ में आना चाहिए कि मैं एरिया को कैसे निकाल सकता हूं। तो एरिया अगर मेरे पास सपाट है तो उसके लिए सीधा रेक्टेंगल का फॉर्मूला, एरिया अगर मेरे पास एक स्ट्रेट लाइन ऐसे उड़ती हुई जा रही है तो ट्रपेजियम का फॉर्मूला या triangle plus rectangle. But area अगर मेरे पास ऐसे कोई कर्वेचर है तो फिर तो भाई साहब मुझे कैलकुलस का इस्तेमाल करना पड़ेगा और ऐसे टाइप के कैलकुलस को इंटीग्रल कैलकुलस कहते हैं। अच्छा, कुछ बच्चों का यहां एक सवाल और होता है कि क्या सर एरिया भी पॉजिटिव और एरिया भी नेगेटिव हो सकता है? बच्चों बिल्कुल हो सकता है। ध्यान रखिएगा, जितना एरिया आप एक्स एक्सिस के ऊपर बनाते हैं वो सारा एरिया पॉजिटिव होता है, लेकिन जितना भी एरिया आप एक्स एक्सिस के नीचे ड्रॉ करते हैं वो सारा एरिया नेगेटिव होना स्टार्ट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जो कि ग्राफ मैंने वापस से y का x के साथ बनाया, ठीक है, और ग्राफ मैंने वापस से ऐसे अपने मनगढ़ंत ऐसे करके ऐसे मनगढ़ंत बना दिया, ठीक है। अब ये मनगढ़ंत ग्राफ में खूब सारा एरिया दिख रहा होगा आपको। अगर मैं बोलूं एरिया बनाओ तो आप बताओगे सर इसके अंदर तो खूब सारा एरिया है, सर देखो यहाँ पे भी एरिया है, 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 राइट। लेकिन जैसा मैंने आपसे कहा कि एरिया भी पॉजिटिव नेगेटिव होता है, और क्या ध्यान रखना है कि आपको हमेशा एक्स एक्सिस के नीचे वाला एरिया जो होता है उसको नेगेटिव लेके चलना पड़ता है। So this area is negative, this area is negative and and these areas are positive. ये वाले एरियाज पॉजिटिव हैं और ये वाले एरियाज आपके नेगेटिव एरियाज माने जाते हैं। तो बच्चों अगर आपको ये बात क्लियरिटी दे रही है कि भैया एरिया अंडर द ग्राफ क्या होता है, स्लोप ऑफ द ग्राफ क्या होता है, तो आपको आगे में, आगे वाले टॉपिक्स में कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपको ग्राफ्स एकदम 100% टू द कोर समझ में आने वाला है। अब थोड़ा सा मैथमेटिक्स को और थोड़ा स्ट्रॉन्ग करते हैं, अपनी चीजों को और थोड़ा बोल्स्टर करते हैं, अपने कॉन्सेप्ट को और मजबूत करते हैं टाइप्स ऑफ ग्राफ को समझ के। तो जरा थोड़ा से फंक्शन को देख के ग्राफ्स को बनाना सीखते हैं, ठीक है। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूं सबसे पहले कांस्टेंट के ग्राफ से। और जब बात आती है कांस्टेंट के ग्राफ से, इसका मतलब जब एक चीज ढीठ बन जाती है, ढीठ मतलब कांस्टेंट, कांस्टेंट का मतलब कि वो चीज चेंज होना बंद हो जाती है, राइट। तो जैसे आपने लिख दिया sir, sir y equal to two, अब जब आपने y equal to to लिख दिया, अब मैं x की कोई भी वैल्यू सोच लूं, सेवन, इलेवन, ट्वेल्व, ये x से बदलेगा ही नहीं, इसमें x का फंक्शन ही नहीं है, तो इसको बोलेंगे कांस्टेंट। या आपने लिख दिया y equal to pi, y equal to pi, ये भी एक कांस्टेंट फंक्शन हो गया। तो जब भी आपको एक कांस्टेंट फंक्शन दिखने लगे तो ऐसी कंडीशन में अगर y कांस्टेंट है विद रिस्पेक्ट टू x, तो आपको हमेशा ऐसी स्ट्रेट लाइन मिलेगी जो x के पैरेलल होगी। So if y equals to constant, then the straight line will be parallel to x axis. Straight line हमेशा x axis के पैरेलल होगी। अब ये डिपेंड करता है कि y पॉजिटिव है या y नेगेटिव है। अगर y माइनस टू होता या माइनस पाई होता तो यही straight line negative y axis पे नजर आती, लेकिन आपको अच्छे से दिख रहा होगा कि ऐसी कंडीशन में स्लोप जीरो होता है। इफ y is constant, लिख देता हूं मैं, if y is constant slope is always zero, right. But ऐसे में अगर x कहता है कि अब मैं भी कांस्टेंट बनूंगा, y तू तो बन गया, एक बार मुझे भी कांस्टेंट बनने का मौका दे, तो अगर x कहता है मैं कांस्टेंट बनूंगा तो फिर आपको ग्राफ में स्ट्रेट लाइन अलग टाइप की बनानी पड़ती है। So if x becomes constant and does not vary with y, तो ऐसी कंडीशन में स्ट्रेट लाइन ऐसी भी हो सकती है और स्ट्रेट लाइन ऐसी भी हो सकती है। ये तब बनेगा जब x पॉजिटिव कांस्टेंट होगा और ये तब बनेगा जब x नेगेटिव कांस्टेंट होगा। सो, ऐसे में अगर आप स्लोप को चेक करें तो स्लोप आपकी इनफाइनाइट होनी स्टार्ट हो गई है, तो slope will be infinite if x is negative constant और पॉजिटिव कांस्टेंट। क्लियर? तो कांस्टेंट वाली बात समझ में आ गई, राइट सर। अब ऐसे ही हम थोड़ा सा और प्रोग्रेस करते हैं और एक टाइप का ग्राफ और समझ लेते हैं जल्दी से, जिसको कहते हैं लीनियर ग्राफ्स। अब लीनियर ग्राफ्स क्या होते हैं बच्चों? जब भी एक क्वांटिटी दूसरी क्वांटिटी के ऊपर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब, देख तेरा एक दोस्त है, खास दोस्त है, एकदम खास दोस्त, अगर उसके अच्छे नंबर नहीं आते तो फिर तुझे भी बुरा लगता है, क्योंकि तुम दोनों के बीच का जो रिश्ता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिश्ता है। तो अगर एक चीज दूसरी चीज पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, तेरे में फर्क पड़ेगा तो मेरे में फर्क पड़ेगा, तेरे में फर्क पड़ेगा तो मेरे में फर्क पड़ेगा, तेरे में जितना फर्क पड़ेगा अप्रोक्सीमेटली उसी की प्रोपोर्शनल मेरे में भी फर्क पड़ेगा। तो जब आप ऐसी बातें करने लगते हैं, that is y is directly proportional to x, तो ऐसे में जो ग्राफ बनने स्टार्ट हो जाते हैं इनको बोलते हैं लीनियर ग्राफ। और लीनियर ग्राफ्स को हम स्ट्रेट लाइन ग्राफ भी कह सकते हैं। वी कैन ऑल्सो से कि ये जो ग्राफ होते हैं वो स्ट्रेट लाइन ग्राफ्स होते हैं, स्ट्रेट लाइन ग्राफ्स, ठीक है। अब कैसे बनती है स्ट्रेट लाइन सारी बताऊंगा मैं आपको, परेशान मत होइएगा, बस देखते रहिएगा कैसे कैसे टाइप की स्ट्रेट लाइंस बनाई जा सकती है। सो, कोई भी स्ट्रेट लाइन की जनरल इक्वेशन होती है, जनरल इक्वेशन होती है y equals to m x plus c, ये आपकी कोई भी स्ट्रेट लाइन की जनरल इक्वेशन होती है। अब m यहां पे क्या होता है, m होता है स्लोप, और c क्या होता है, c होता है आपका कांस्टेंट, राइट। तो c आपको बताता है कि कौन सा इंटरसेप्ट, कहां आपने y को कट किया, इसको हम कहते हैं y इंटरसेप्ट। Y इंटरसेप्ट अच्छे से लिख देते हैं, y इंटरसेप्ट, ठीक है जी।
तो ये आपको बताएगा आपने y को कहां कट किया, आपकी स्ट्रेट लाइन ने y को कहां काटा, और ये आपको बताएगा आपका स्लोप कैसा था। तो आप क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है सोच के देखते हैं। लेट्स से आपका इंटरसेप्ट जीरो है तो इक्वेशन कैसी दिखेगी, y equal to m x. अगर y equal to m x में m पॉजिटिव है तो आपको ओरिजिन से जाना पड़ेगा, राइट। बट इसी में अगर आपका m नेगेटिव होता तो आपको ओरिजिन से तो जाना होता लेकिन नेगेटिव स्लोप दिखाना होता। सिमिलरली अगर आपका कांस्टेंट पॉजिटिव है और स्लोप भी पॉजिटिव है तो कांस्टेंट भी पॉजिटिव है स्लोप भी पॉजिटिव है, तो स्लोप भी पॉजिटिव कांस्टेंट भी पॉजिटिव। देखो अच्छे से, स्लोप भी पॉजिटिव एंड कांस्टेंट भी positive, y equals to m x plus c, m भी पॉजिटिव c भी पॉजिटिव, स्लोप भी पॉजिटिव कांस्टेंट भी पॉजिटिव, जहां पे कट कर रहे हो इंटरसेप्ट भी पॉजिटिव। सिमिलरली अगर मैं ऐसे बनाऊं तो आपको समझ में आ गया होगा यहां पर स्लोप भी पॉजिटिव लेकिन इंटरसेप्ट नेगेटिव, जहां कट कर रहे हैं वो नेगेटिव। तो देखो मैंने कितनी टाइप की स्ट्रेट लाइन बना दी, एक दो तीन चार, ऐसी दो स्ट्रेट लाइन आप, आप भी बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं स्लोप नेगेटिव लेना स्टार्ट कर दूं और इंटरसेप्ट पॉजिटिव ले लूं, देखो अच्छे से, तो स्लोप यहां पे कैसी है, स्लोप है नेगेटिव, लेकिन इंटरसेप्ट कैसा है, इंटरसेप्ट पॉजिटिव है। एंड सिमिलरली इसको देखो, इसके तो बुरे दिन चल रहे हैं, इसके तो स्लोप भी नेगेटिव है बेचारे की और इसका इंटरसेप्ट भी नेगेटिव है, राइट। तो डिपेंडिंग किस टाइप की स्लोप है, किस टाइप का इंटरसेप्ट है, कैसी इक्वेशन दी गई है, आप उसका स्ट्रेट लाइन ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। तो बच्चों बेसिक मैथमेटिक्स में आता है ये, दैट इज लीनियर ग्राफ्स कैसे नजर आते हैं। अब अगर आपको कांस्टेंट ग्राफ समझ में आ गए, अगर आपको लीनियर ग्राफ समझ में आ गए, तो आपको एक टाइप का, बस लास्ट टाइप का ग्राफ और अच्छे से समझना है, दैट इज पैराबोलिक ग्राफ्स। अब जब बात आती है पैराबोला की, तो पैराबोलिक ग्राफ्स कब बनते हैं वहां से स्टार्ट करते हैं। ऐसा फिजिक्स में और मैथ्स में ऐसा बहुत बार फंक्शंस मिलेंगे जिसमें एक फंक्शन दूसरे के या एक क्वांटिटी दूसरी क्वांटिटी के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल चला जाता है। जब एक क्वांटिटी दूसरी क्वांटिटी के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल जाना स्टार्ट हो जाती है, जैसे इमेजिन करते हैं s equal to U T plus half A T square, s equal to U T plus half A T square, मतलब डिस्प्लेसमेंट को टाइम के स्क्वायर से फर्क पड़ना स्टार्ट हो गया है। तो जब भी आपको स्क्वायर वाले रिश्ते दिखने स्टार्ट हो जाते हैं तो इसका मतलब जो ग्राफ बनता है वो पैराबोलिक बनना स्टार्ट हो जाता है। So y directly proportional to x square या x directly proportional to y square, या तो y का स्क्वायर होगा x की पावर वन होगी, या x का स्क्वायर होगा y की पावर वन होगी। अगर ऐसा कुछ हुआ तो ऐसे टाइप में जो ग्राफ बनने स्टार्ट होते हैं वो पैराबोलिक इन नेचर होते हैं।
राइट। लेकिन कौन से में कैसा पैराबोला बनता है वो भी सीख लेते हैं। तो सुनना, ध्यान से सुनना। अगर आपका y directly proportional to x square है तो ऐसे में या तो अपवर्ड पैराबोला बनता है या downward parabola, depending x square का कोफिशिएंट क्या है। X square का कोफिशिएंट अगर पॉजिटिव है तो that is called upward parabola. ये तब बनेगा जब y directly proportional to x square होगा और यहां पर एक पॉजिटिव दिखेगा। सिमिलरली अगर y directly proportional to minus x square हुआ तो ये डाउनवर्ड पैराबोला बनने लगता है। हम इसको स्माइल कहते हैं, इसको सैड कहते हैं, हम इसको हैप्पी कहते हैं, इसको सॉरो बोलते हैं, हम बोलते हैं खुश है, ये दुखी है। तो आप ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि प्लस मतलब सुखी और माइनस मतलब दुखी। तो आपको ये दोनों बहुत यूज होते हैं, इसलिए मैं इन दोनों के बारे में ज्यादा बता रहा हूं। But what if y square directly proportional to x हो गया, तो y square directly proportional to x again दो केसेस बन सकते हैं कि अगर आप पॉजिटिव साइड जाना चाहते हैं, that is y directly proportional, sorry y square directly proportional to positive x, तो ऐसा ग्राफ बनेगा। And similarly y square directly proportional to negative x, तो ऐसा ग्राफ बनना स्टार्ट होता है। तो पहले पैराबोला बनाना सीख लीजिए, ये बहुत बेसिक चीज है जो मैं आपको अभी समझा रहा हूं। बट बहुत लोग कहते हैं कि सर इतने बार इतनी सी थ्योरी में हमारा काम चल जाएगा क्या? नहीं, इतनी सी थ्योरी में काम नहीं चलेगा, अपने मैथ्स थोड़ी और स्ट्रांग करनी पड़ेगी। तो अगर हम एक फीलिंग ले चुके हैं तो हमें ये समझ में आना स्टार्ट हो चुका है कि जहां भी स्क्वायर का फंक्शन होगा, एक क्वांटिटी दूसरे के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल जाने लगेगी, वहां पैराबोला बनना स्टार्ट हो जाएगा, राइट। लेकिन ये स्क्वायर वाले फंक्शंस को क्या कुछ अलग से नाम दिया जाता है मैथ्स में? यस, इनको बोला जाता है क्वाड्रेटिक। और अगर इनको क्वाड्रेटिक कहा जाता है, इसका मतलब जितने भी ग्राफ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के होते हैं वो सारे के सारे पैराबोलिक इन नेचर होते हैं। तो किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को देख के उसका पैराबोला कैसे बनाना होता है, बस वो सीख लेते हैं, हमारा बहुत अच्छा काम हो जाएगा। तो चलो एक काम करते हैं, थोड़ा सा क्वाड्रेटिक इक्वेशन को देखते हैं। तो कभी भी कोई function a x square plus b x plus c ऐसा दिखना स्टार्ट हो जाता है, so this is called a quadratic function. ये क्वाड्रेटिक बन जाता है। और अगर ये क्वाड्रेटिक तुम देख लेते हो तो हमें समझ में आता है कि hundred percent this will be a parabola. अब आप जैसे देख सकते हो कि मैंने y को x के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल रखा है, तो या तो ये अपवर्ड पैराबोला होगा या ये डाउनवर्ड पैराबोला होगा, राइट। अब कैसा पैराबोला होगा, कैसे बनाना है, थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं, थोड़ा आइडिया दे देता हूं जिससे आगे का जो सेशन है वो एकदम मक्खन की तरह चले, राइट। अब इस बात को समझने के लिए कि एग्जैक्टली कैसा पैराबोला बनेगा, आपको पहले ए को देखना होता है। सबसे पहले इक्वेशन देखिए, इक्वेशन में y को अकेला करिए, y के आगे कुछ नहीं होना चाहिए, y का टर्म खाली होना चाहिए, y के पास कोई साइन नहीं होना चाहिए, केवल सब कुछ इस तरफ होना चाहिए। अब जब आपने सारी चीजें इस तरफ धकेल दी है तो सबसे पहले चेक करिए स्क्वायर के सामने जो खूबसूरत सी चीज है जिसको हम a कहते हैं या कोफिशिएंट कहते हैं, वो a कैसा है। अगर वो a, if लिख देता हूं, if a is positive.
तो फिर स्माइल कर देना, है ना, हैप्पी हो जाना, हैप्पी, ठीक है, मतलब अपवर्ड पैराबोला बना देना। And if a is negative तो फिर दुखी हो जाना, दुखी हो जाना, ये बात मैंने अभी बता दी है, दुखी हो जाना मतलब डाउनवर्ड पैराबोला बनाना स्टार्ट कर देना। तो कब अपवर्ड कब डाउनवर्ड वो देखा जाएगा ए से या एक्स स्क्वायर के सामने से, प्लस है या माइनस है। सिमिलरली अगर इफ सी इज जीरो, अगर आपका सी जीरो है, सी नहीं है, पूरे में सी नहीं है, सी जीरो है, तो ऐसी कंडीशन में जो भी पैराबोला आप बनाए, चाहे अपवर्ड चाहे डाउनवर्ड, ये हमेशा ओरिजिन से पास करेगा, जीरो कॉमा जीरो से पास करेगा। टच भी कर सकता है बट जीरो कॉमा जीरो से पास करेगा। It will pass through, it will pass through zero comma zero या ओरिजिन, ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर सी जीरो हुआ आप चेक भी कर सकते हैं, अगर सी नहीं हुआ तो एक्स जीरो रखने से वाई जीरो होगा ही होगा, मतलब जीरो कॉमा जीरो से टच करके जाना ही पड़ेगा, निकल के कट करके जाना ही पड़ेगा। तो सी जीरो पे आपको एक्स जीरो पे वाई जीरो मिलने लगता है। इसका मतलब आपको यहां से ये आइडिया लग जाता है कि जीरो कॉमा जीरो से कट करना है या नहीं करना है। अब बच्चों अगर सी की वैल्यू दी गई हो तो फिर यहां से भी आइडिया लग जाता है कि वाई पे कहां कट होगा। अगर सी आपका पॉजिटिव है, if C is positive, if C is positive, अगर सी आपका पॉजिटिव है तो ऐसी कंडीशन में x को जीरो रख के y की वैल्यू c बन जाती है, x को जीरो रख के y की वैल्यू c आ जाती है। इसका मतलब ये पता चल जाता है कि पैराबोला y पे कहां कट करने वाला है। तो if c is positive तो आपका पैराबोला y पे ऊपर कहीं कट करेगा, y को कट करेगा और कहीं ऊपर की तरफ कट करेगा। If c is negative, अगर c नेगेटिव है तो आपका पैराबोला y को नीचे कट करेगा, नेगेटिव पे कट करेगा। तो ये थोड़ी थोड़ी फीलिंग ले लीजिए, सारी बातें ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, बट हाँ थोड़ी थोड़ी फीलिंग ले लीजिए। पहले ए को कैसे देख के आंसर पता करते हैं, फिर सी को कैसे देख के आंसर पता करते हैं, और फाइनली अगर आप जानना चाहते हैं पूरा डिटेल में कि सर मैं एक बार में पैराबोला बना दूं, एक बार में पैराबोला ड्रॉ कर दूं, तो उसके लिए इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स निकाल लेना। तो अगर इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स निकाल लो, अब आप इस रूट्स को निकालने के लिए श्रीधराचार्य मेथड भी लगा सकते हैं या आप स्प्लिट द मिडिल टर्म भी कर सकते हैं। सो, अगर आप जो भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसमें y को जीरो रख के उसके रूट्स निकाल लिए तो फिर यहां से तीन केसेस तैयार होते हैं। रूट्स आपको बचपन से सिखाए जाते हैं, तीन टाइप के हो सकते हैं। अगर आपका रूट रियल है और डिस्टिंक्ट है, डिस्टिंक्ट एंड रियल, तो ऐसी कंडीशन में आप एक्स एक्सिस को दो सुंदर पॉइंट्स पे कट करते हो। जैसे आपके रूट्स है टू एंड थ्री, तो टू एंड थ्री का मतलब आप एक्स को दो पे भी कट करोगे, तीन पे भी कट करोगे। अपवर्ड से कट करना है या डाउनवर्ड से कट करना है वो ए डिसाइड करेगा, वो ए डिसाइड करेगा। लेकिन कट तुम्हें कहां करना है, टू और थ्री पे हंड्रेड परसेंट, राइट। तो अगर रूट्स तुम्हारे रियल है और डिस्टिंक्ट हैं तो इसका मतलब आप हमेशा एक्स एक्सिस पे उन दो रूट्स पे कट मारोगे, जो भी दो रूट्स हैं उन पे कट मारोगे। अपवर्ड से कट मारोगे या डाउनवर्ड से कट मारोगे वो ए डिसाइड करेगा। सिमिलरली अगर तुम्हारे रूट्स इक्वल हैं, इक्वल इक्वल, तो फिर कट नहीं करना है, टच करना है। सो लेट से तुम्हारा रूट आया केवल एक्स नॉट, थ्री, इलेवन, एक ही रूट आया, इक्वल आया, तो ऐसी कंडीशन में तुम्हें केवल एक्सिस को टच करना है, तुम्हें केवल उस रूट पे टच करना है एक्सिस को। तो देखो तुम्हें वाई पे कहां कट करना है ये तो तुम्हें पता चल गया, तुम्हें अपवर्ड बनाना है डाउनवर्ड बनाना है ये भी तुम्हें पता चल गया, और तुम्हें एक्स पे कहां टच या कट करना है या कट्स करने हैं वो भी तुम्हें समझ में आ रहा है। तो इन सारी बातों को अभी मैं लगा के भी दिखाऊंगा, एक आध इक्वेशन से प्रैक्टिस करवाऊंगा जिससे आपको पैराबोला बनाना तो कम से कम आ ही जाएगा। एंड लास्ट, अगर आपके रूट्स इमेजिनरी हो गए, ऐसा भी तो होता है, क्या होता है, हमारा b square minus four A C negative आने लगता है। अगर हमारा b square minus four A C negative आने लगता है, हमें टेंथ क्लास से पहले ही पढ़ा दिया गया ये सब, तो ऐसे में उसको इमेजिनरी रूट्स कहते हैं। और इमेजिनरी रूट्स का मतलब ही ये होता है कि हम इस पे कभी भी एक्स पे कट या टच नहीं कर सकते। तो हमें वाई पे कट करना है, हाँ कर सकते हैं, लेकिन एक्स को कट या टच किसी भी हालत में नहीं करना है। नो टच, क्या लिख दो इसमें, नो टच, किसके लिए, एक्स के लिए, ठीक है। वाई पे कहां कट करना है वो सी बता देगा, लेकिन एक्स को टच करना है नहीं करना है, कट करना है नहीं करना है, वो रूट से पता चलता है। तो बच्चों थोड़ी सी मैथमेटिक्स होती है, ये थोड़ी सी मैथमेटिक्स अगर आपको पता होती है तो आप ग्राफ में चार चांद लगा दोगे, क्योंकि ग्राफ में अगर आप थोड़ी सी मैथमेटिक्स और थोड़ी सी फिजिक्स को ऐड करके पढ़ाई करते हो तो ये ग्राफ जबरदस्त तरीके से समझ में आना स्टार्ट हो जाता है। तो ये कहानी अगर आपको क्लियर है तो चलो मैं आपको एक इक्वेशन से ग्राफ बनाना सिखाता हूं। लेट्स से कि मान लो आपके पास मन से ले लेते हैं कुछ इक्वेशन। लेट्स से इक्वेशन आई y इक्वल टू, मैं आसान से देता हूं, y equals to x square minus five x plus six, ये एक इक्वेशन आई आपके पास, ठीक है। तो आपको देखते ही समझ में आना चाहिए कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ग्राफ पैराबोलिक होना, तो देखते ही चिल्ला देना है पैराबोला पैराबोला पैराबोला, क्या बोला, पैराबोला, ठीक है। अब इसके बाद कहां कैसा पैराबोला, तो वहां से हम ए को देख सकते हैं। ए हमें कैसा दिख रहा है, ए हमें दिख रहा है प्लस का वन। अगर ए प्लस वन का है तो मतलब अपवर्ड पैराबोला, तो हमें खुश हो जाना है, अपवर्ड पैराबोला बनाना है।
एक चीज, दूसरी चीज, मतलब एक चीज समझ में आ गई पैराबोला, दूसरी चीज समझ में आ गई अपवर्ड पैराबोला। अब तीसरी चीज, सर ये सी के साथ सिक्स दिख रहा है, सिक्स दिखता है, मतलब सी मतलब वाई पे कट कर रहे हैं, कहां पे कट कर रहे हैं, ऊपर की तरफ कट कर रहे हैं। हाँ बढ़िया, बिल्कुल, बिल्कुल बढ़िया। आपको ये पता चल गया कि वाई को या तो मैं ऐसे कट कर रहा हूं, अपवर्ड पैराबोला है, अपवर्ड पैराबोला है, या मैं ऐसे कट कर रहा हूं, ऐसे कुछ कट कर रहा हूं वाई को। ये फीलिंग आ गई तुम्हें, ये चेक करवा दूंगा तुम्हें एंड में मैं, ठीक है। तो सी को देख के समझ में आ गया कि वाई पे ऊपर कट करना है, ऊपर कट करना है, ये चेक करने के काम आएगा। एंड लास्ट, अगर तुम पूरे डिटेल में जानना चाहते हो तो तुम इसके रूट्स निकाल लो। क्या रूट्स होंगे? X square minus five x plus six equals to zero, x square minus two x minus three x plus six equals to zero, x x minus two minus three x minus two equals to zero, x equal to two, x equal to three. Common लेके देख लो तो दो रूट्स आ रहे हैं टू कॉमा थ्री। इसका मतलब ये है कि दोनों रियल रूट्स हैं और दोनों डिस्टिंक्ट रूट्स हैं, और अगर रियल हैं, डिस्टिंक्ट हैं, तो इसका मतलब है कि तुम बढ़िया तरीके से दो जगह कट करोगे, एक टू पे, एक थ्री पे, अपवर्ड स्माइल करते हुए, और वाई पे सिक्स पे कट करोगे। तो पूरा पैराबोला सुंदरता से तैयार हो चुका है तुम्हारा, राइट। तो बच्चों इस तरीके से अगर मैं तुम्हें इक्वेशन दिखा दूं और तुम अगर उसकी पैराबोला की ड्राइंग बना लो तो इसका मतलब तुम्हारी मैथमेटिक्स भी जबरदस्त है और तुम्हारे फिजिक्स में ग्राफ में बहुत मदद मिलने वाली है इन चीजों से, राइट। चलिए, तो आपको लीनियर ग्राफ समझ में आ गया, आपको कांस्टेंट ग्राफ समझ में आ गया और आपको पैराबोलिक ग्राफ समझ में आ गया। अब बच्चों यहां से हम स्टार्ट कर सकते हैं अपनी फिजिक्स का कॉन्सेप्ट्स, that is हमारे पास कौन-कौन से टाइप के ग्राफ्स हैं और हम उनको कैसे बनाना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ग्राफ से, जिसका नाम है पोजीशन या डिस्प्लेसमेंट वर्सेस टाइम ग्राफ। अब बच्चों जब आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे ना तो ये वाला ग्राफ आपको इतनी बार देखने को मिलेगा कि आपको लगेगा कि इसके कॉन्सेप्ट्स तो आपको पता होने ही चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पोजीशन और डिस्प्लेसमेंट वर्सेस टाइम ग्राफ। अब इमेजिन करिए कि मैंने टाइम को यहां पर एक्स एक्सिस पे लिख दिया है, तो जहां पर मैं अभी तक एक्स लिखता था वहां पे मैंने टाइम लिखना स्टार्ट कर दिया। ये बात का ध्यान रखेंगे, यहां से फिजिक्स स्टार्ट हो चुकी है। क्यों मैं कि क्योंकि मैं चाहता हूं कि टाइम गुजरे और चीजों के बारे में पता चले, राइट। तो मुझे चीजें को देख के टाइम नहीं बताना है, मुझे टाइम को देख के चीजों के बारे में बताना है। इसलिए मैं चाहूंगा कि टाइम गुजरे और पोजीशन पता चले, वेलोसिटी पता चले, इसलिए टाइम मोस्टली आपको एक्स एक्सिस पे ही नजर आएगा। अगर टाइम आपको एक्स एक्सिस पे नजर आया तो जो पोजीशन है या डिस्प्लेसमेंट है वो आपको वाई एक्सिस पे नजर आएगा। याद रखिएगा यहां पर डिस्टेंस नहीं लिखा जाता, डिस्टेंस के लिए अलग कहानी होती है। सो पोजीशन और डिस्प्लेसमेंट ऑलमोस्ट सेम तरीके से काम करते हैं, इसीलिए हम इसमें एक्स में वाई में पोजीशन या डिस्प्लेसमेंट लिख रहे हैं और एक्स में टाइम लिख रहे हैं।
अब पोजीशन टाइम ग्राफ की सबसे खास बात क्या है? तो लेट से कोई पार्टिकल चला, कोई गाड़ी चली, कोई गाड़ी दौड़ी और उसकी वजह से ग्राफ बन गया, ठीक है। और इस ग्राफ की सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर इस ग्राफ का मैं किसी भी पॉइंट पे स्लोप निकालने की कोशिश करूँ, that is tan theta by using the concept of tangent, तो tan थीटा बच्चों यहां पे बनेगा, tan थीटा यहां पे बनेगा मेरे पास change in y upon change in x से, छोटा y अपॉन छोटा x, और छोटा y यहां पर है छोटा पोजीशन का चेंज या छोटा डिस्प्लेसमेंट, और नीचे है छोटा टाइम, तो dy by dx की जगह आ जाएगा dx by dt। और dx by dt क्या होता है भाई साहब? छोटा डिस्प्लेसमेंट अपॉन छोटा टाइम क्या होता है? अरे सर पढ़ाया था, पढ़ाया था, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, इसको कहते हैं इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, याद रखिएगा इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। तो पहली बात कि जब भी आप इस ग्राफ के स्लोप के बारे में चर्चा करते हैं वो आपको इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बता देता है। तो इसका स्लोप इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होता है, इसका स्लोप इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होता है। बात नंबर एक। बात नंबर दो, बट कभी क्या इससे एवरेज वेलोसिटी भी निकाली जा सकती है? हंड्रेड परसेंट निकाली जा सकती है। बस उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको पहले दो पॉइंट्स को चुनना पड़ेगा जिनके बीच की एवरेज वेलोसिटी आप निकालना चाहते हैं। सो लेट्स से आप निकालना चाहते हैं T1 से T2 के बीच की एवरेज वेलोसिटी, तो उसके लिए आपको इसका निकालना पड़ेगा या बनाना पड़ेगा सीकेंट। सीकेंट का मतलब जो अब आपके दो पॉइंट्स पे कट करता हुआ जाए, तो दो पॉइंट्स पे जब कट करता हुआ जाएगा तो अगेन वहां पे एक टेन थीटा तैयार होगा, और वो जो टेन थीटा है कौन सा वाला, सीकेंट वाला। ये कौन सा वाला टेन थीटा था? टेंजेंट वाला। तो अगर आप सीकेंट वाला टेन थीटा निकालें तो बनेगा डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम से, that is delta x by delta t, that is total displacement upon total time, और उसी को हम कहते हैं एवरेज वेलोसिटी। तो बेटा एवरेज के लिए सीकेंट पे दिमाग रखना, दो पॉइंट्स लेना, उससे लाइन बनाना, और टेंजेंट बना करके इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मिल जाती है। तो ये आपको पोजीशन वर्सेस टाइम ग्राफ में सबसे भयंकर इंफॉर्मेशन जो छुपी हुई होती है वो ये होती है, राइट। तो अभी मैं ओवरव्यू दे रहा हूं, बिल्कुल एंड में आपको सारे ग्राफ्स बनाना सिखा दूंगा, लेकिन पहले एक एक ग्राफ का ओवरव्यू ले लेते हैं जल्दी जल्दी, किससे क्या इंफॉर्मेशन मिलनी स्टार्ट हो जाती है। चलो एक क्वेश्चन करते हैं, थोड़ा सा हमारे कॉन्सेप्ट्स और स्ट्रांग होंगे। ये क्वेश्चन JEE 2023 के पेपर में देखने को मिला था। तो एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या कमेंट किया जा सकता है पार्टिकल के बारे में, क्या उसकी कुंडली बताई जा सकती है, नहीं बताई जा सकती है। The position time graph for two students A and B, यहां पे दो बच्चों के बारे में बात हो रही है, एक बच्चा ए और एक बच्चा B, two students A and B returning from the school to their homes, school से घर की तरफ आ रहे हैं।
Are shown in the figure, और वो फिगर में यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा दो ग्राफ, एक्स टी ग्राफ है, एक ए का ग्राफ दिख रहा है, एक बी का ग्राफ दिख रहा है। अभी रुक जाइए, हम डिस्कस करेंगे, बट पहले एक ए का ग्राफ देख लीजिए, एक बी का ग्राफ देख लीजिए। अब आगे कहानी सुनिए, यहां पर पांच स्टेटमेंट्स लिखी हैं और आपको बताना है पांचों स्टेटमेंट में से कौन सी सही है, और नीचे उसके ऑप्शंस लिखे, चूज द करेक्ट आंसर। बहुत सिंपल, चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक करके, एक एक स्टेटमेंट पढ़ेंगे, आराम से सोचेंगे, ठीक है। पहला statement, A lives closer to the school. पहले एक बार देखते हैं कि ग्राफ कैसा स्टार्ट हुआ। तो अगर आप देखें तो ए ने भी ओरिजिन से स्टार्ट किया, ओरिजिन मतलब x इक्वल टू जीरो से स्टार्ट किया, और बी ने भी x इक्वल टू जीरो से ही स्टार्ट किया। अब कुछ बच्चे बोलेंगे नहीं सर थोड़ा आगे से स्टार्ट किया, अरे वो टाइम है, तो बी ने थोड़ा लेट स्टार्ट किया, वो बात सही है, लेकिन बी ने स्टार्ट तो ओरिजिन से ही किया है ना, स्कूल से स्टार्ट किया है ना। तो x की वैल्यू मतलब पोजीशन की वैल्यू तो जीरो ही थी ना शुरू में, तो पोजीशन की वैल्यू a के लिए भी जीरो है और पोजीशन की वैल्यू b के लिए भी जीरो है। ग्राफ को कॉम्प्रिहेंड करना सीखें, ग्राफ को पकड़ना सीखें। तो पोजीशन शुरू में जीरो है, इसका मतलब दोनों स्कूल से स्टार्ट कर रहे हैं, और टाइम एक का अलग है स्टार्ट करने का। एक ने घड़ी थ्री टू वन स्टार्ट, वो चालू हो गया, और एक थ्री टू वन स्टार्ट, वो खड़ा है, कह रहा तू निकल जा आगे। हम बच्चे के साथ रेस लगाते क्या बोलते, तू निकल जा आगे, हम आते थोड़ी देर से, है। तो ये थोड़ी देर से स्टार्ट हुआ जिसका नाम है बी, क्योंकि बी को कॉन्फिडेंस था, किस बात का, किस बात का घमंड था, क्योंकि बी की स्लोप चेक करो, बी की स्लोप चेक करो, बी की स्लोप खतरनाक है, ए की स्लोप ठीक ठाक है, तो बी की स्लोप मतलब, स्लोप मतलब वेलोसिटी, तो बी की वेलोसिटी ज्यादा है, ए की वेलोसिटी कम है। B is faster and A is slower than B, तो बी फास्ट है, ए स्लो है। ये बात समझ में आ गई। चलो पहला स्टेटमेंट वापस पढ़ते हैं, A lives closer to the school. अब स्कूल से पास कैसे रहते हैं, तो जहां पे ग्राफ खत्म हो गया, देखते हैं ए का ग्राफ कहां खत्म हो गया। ए का ग्राफ कहीं यहां पे खत्म हो गया, यहां पर ये ए का ग्राफ डेड एंड हो गया, खत्म, मतलब ए अपने घर पहुंच गया, और बी का ग्राफ यहां खत्म हुआ। पोजीशन देखो, पोजीशन देखो, पोजीशन देखो, क्या लगता है स्कूल तो दोनों के लिए सेम था, x equal to zero. Position देखो, ये यहां तक जा, जा पाया पोजीशन में, और ये पोजीशन में यहां तक चला गया। इसका मतलब बी के लिए ज्यादा पोजीशन चेंज करनी पड़ी, बी को ज्यादा डिस्प्लेसमेंट दिखाना पड़ा। इसका मतलब बी का घर दूर है और ए का घर पास है। तो टाइम से तो घर देखेंगे नहीं, घर तो दूरी से देखेंगे, और दूरी हमारी वाई एक्सिस पे है। तो A is living closer to the school, this is true statement, ये सही स्टेटमेंट है। आगे बढ़ते हैं, B lives closer, no, B अगर क्लोजर होता तो बी का अंत जल्दी हो जाता, बी कम पोजीशन पे ही पहुंच जाता, बट बी लंबे पोजीशन पे गया, ऊपर तक गया, वाई एक्सिस में ऊपर तक गया, तो मतलब बी थोड़ा दूर रह रहा है। आगे बढ़ते हैं, A takes lesser time to reach home, A ने कम टाइम लिया। तो जरा देखते हैं कि टाइम में कौन आगे है, तो टाइम में ए आगे है और टाइम में बी पीछे है।
राइट। तो टाइम यहां से दिखेगा, टाइम में ए आ गया, टाइम में बी पीछे, मतलब बी पहले पहुंच गया और ए बाद में पहुंचा। और रीजन भी आपको समझ में आ रहा होगा क्योंकि ए और बी में किसका अंतर है, वेलोसिटी का अंतर है सर। तो बी ने लेट स्टार्ट किया लेकिन फिर भी जल्दी पहुंच गया, और ए ने पहले स्टार्ट किया फिर भी लेट पहुंचा है। तो ऐसी कंडीशन में आपका जो ए है टेक्स लेसर टाइम, ये गलत हो गया। अगला देखिए, ए ट्रेवल्स फास्टर, अरे पागल ये तो हो ही नहीं सकता, स्लोप देख के पता चल जाएगा। बी ट्रेवल्स फास्टर, यस। तो बच्चों आपको इससे पूरी क्लैरिटी मिल गई कि कौन सी चीज क्या बताती है, और ए और ई इसके सही जवाब होने चाहिए थे। So A and E only will be the right answer to this question. तो पोजीशन टाइम ग्राफ में अच्छे से नोट कर लो कि उसकी स्लोप तुम्हें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बताती है। यहां पे टाइम चल रहा होता है, यहां पे पोजीशन चल रही होती है। कुछ भी देखना है, डिस्प्लेसमेंट देखना है यहां से देखो, कुछ भी देखना है, घड़ी देखनी है तो यहां से देखो, और वेलोसिटी देखनी है तो स्लोप से देखो, स्लोप कैसी है। क्लियर? आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं अगले टाइप के ग्राफ की जिसको बोलते हैं वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ। बच्चों ये वीटी ग्राफ होता है जिसको वेलोसिटी टाइम ग्राफ कहते हैं। इसमें हम टाइम को अगेन एक्स एक्सिस पे रखते हैं, टाइम गुजरता जाता है और वेलोसिटी को चेक करते चलते हैं कि वेलोसिटी कैसी आती जा रही है। तो टाइम को हम एक्स एक्सिस पे रखते हैं और वेलोसिटी को हम वाई एक्सिस पे रखते हैं। अब वीटी ग्राफ में दो इंपॉर्टेंट बातें होती हैं, इसलिए मैं दो ग्राफ यहां पे लेके आया हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात कि अगर वीटी ग्राफ मान लीजिए ऐसा कुछ आया, पार्टिकल ऐसे चला, मैं हमेशा कर्व बनाता हूं जिससे जनरल बातें हो जाएं, तो लेट से ऐसा कुछ ग्राफ आया और अगर आपसे किसी ने बोला कि बताओ क्या ये मोशन एक्सेलरेटेड है, तो आप बिल्कुल बोलोगे हाँ भाई बिल्कुल एक्सेलरेटेड है यार, टाइम चेंज हो रहा है, वेलोसिटी देखो बढ़ती जा रही है, तो वेलोसिटी अगर चेंज होती है तो वहां पे एक्सेलरेटेड मोशन होता है, इसका मतलब this is an accelerated motion. तो वो पूछेंगे अच्छा तो फिर ये बताओ एक्सेलरेशन कितना है। तो अगर आपको एक्सेलरेशन पता करना है वो इंस्टेंट पे, उस पर्टिकुलर मोमेंट पे, उस पल पे, तो फिर से आपको एक पॉइंट पे ही टेंजेंट ड्रॉ करना पड़ेगा। और again tan theta, tan theta, tangent, tan theta आपको इस टाइम वापस से dy by D x की जगह dv by D T बताएगा, dv by D T, और dv by D T is nothing but instantaneous acceleration. ये हमारा इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन होता है। सिमिलरली अगर वो कहता अरे अरे भाई साहब भाई साहब भाई साहब एवरेज बताना था, एवरेज बताना था, तो आप क्या बोलना, अरे यार दो टाइम बताओ जल्दी से, चलो चलो दो टाइम बताओ जल्दी से, टी वन टी टू, चलो दो वैल्यूज बोलो वेलोसिटी की क्या क्या हो गई, वी वन वी टू. तो बेटा टेन थीटा इसका निकालना सीकेंट का, टेन थीटा किसका निकालना, सीकेंट का, सीकेंट का टेन थीटा निकाल लेना, और वो क्या बनेगा, total change in velocity upon total change in time.
ये बनेगा एवरेज एक्सेलरेशन, यही लिख दूं, ये बनेगा एवरेज एक्सेलरेशन। तो कौन सी चीज किससे निकल रही हो, कौन सी स्लोप से निकल रही है, ये भी देखते चलो भाई साहब। तो अगर आपको एवरेज निकालना है तो आप दो पॉइंट्स लेंगे, सीकेंट बनाएंगे, स्ट्रेट लाइन बनाएंगे, उसका टेन थीटा निकालेंगे। लेकिन अगर आपको इंस्टेंटेनियस चाहिए, उसी पल का चाहिए, तो फिर आप टेंजेंट ड्रॉ करेंगे और कैलकुलस की मदद लेंगे। क्लियर? सिमिलरली, अच्छा यहां पे कौन से कैलकुलस लग रहा है, डिफरेंशियल कैलकुलस, ठीक है। सिमिलरली अगर हम बात करते हैं वीटी ग्राफ में एक और इंपॉर्टेंट बात की, तो देखना जरा ध्यान से। अगर मान लो कल के दिन वीटी ग्राफ आपका कुछ ऐसा कुछ आया, मैं जानबूझ के ऐसा बना रहा हूं, ठीक है, ऐसा कुछ आया और उन्होंने बोला सुनो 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 सुनो, गाड़ी का डिस्प्लेसमेंट बता दो, गाड़ी का डिस्प्लेसमेंट बता दो, तो डिस्प्लेसमेंट भी वीटी ग्राफ से निकाला जा सकता है। कैसे? अगर हम इसके एरिया में झांके तो बेटा एरिया जैसा मैंने बताया, एरिया बनता है y dx का इंटीग्रेशन। कैसे बनता है? Y dx का इंटीग्रेशन। Y में कौन है? Y में है वेलोसिटी, और x में कौन है? X में है छोटू टाइम dt। तो वेलोसिटी इंटू टाइम, अपने आप को, अपने आप को थोड़ी वेलोसिटी दो और थोड़ा सा समय दो dt, तो तुम थोड़े सरक जाओगे, सरक जाओगे। अपने को वेलोसिटी दो v और टाइम दो dt, थोड़े सरक जाओगे। तो इसका मतलब यह है कि अगर वेलोसिटी के साथ टाइम को थोड़ा सा मल्टीप्लाई करते हैं तो थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट आना स्टार्ट हो जाता है। तो इसका मतलब अगर मैं v dt को मल्टीप्लाई कर दूं तो ये एरिया अंडर द ग्राफ बन जाएगा और उसी का इंटीग्रेशन मेरा डिस्प्लेसमेंट बन जाता है। So from proper T1 to T2 मैं प्रॉपर इंटीग्रेशन करूंगा तो मुझे एरिया अंडर द ग्राफ से, किससे? एरिया अंडर द ग्राफ. बच्चों आपको थोड़ा ना इंटीग्रेशन करना है, इंटीग्रेशन वाला क्वेश्चन अलग होते हैं। हम ग्राफ के नीचे का एरिया खुद से झांकेंगे और एरिया अंडर द ग्राफ से, एरिया अंडर द ग्राफ से हम क्या बता देंगे, इसका कितना डिस्प्लेसमेंट है। लेकिन एक बात का सावधान, मतलब सतर्कता से और सावधानी से ध्यान रखना है कि आपको ये वाला एरिया जो नीचे आएगा, इस एरिया को नेगेटिव मानना पड़ेगा। If this area is positive, if this area is positive, अगर ये एरिया आपने पॉजिटिव लिया है तो फिर ये एरिया आपको नेगेटिव लेना पड़ेगा। लेकिन फिर से एक कहानी है कि ये तो तब करना है जब आप डिस्प्लेसमेंट निकाल लो। व्हाट इफ आप डिस्टेंस निकालने के मूड बना चुके हो, डिस्टेंस, तो डिस्टेंस के लिए आपको सारे एरिया पे मॉड लगा देना है, सारे एरिया पे मॉड लगा देना है। इसका मतलब नीचे के एरिया को भी ऐड ही करना है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि distance always adds up, distance हमेशा जुड़ता जाता है, डिस्टेंस कभी नेगेटिव नहीं आता है। इसका मतलब अब आप चाहे उल्टे लौटो, चाहे सीधे लौटो या सीधे जाओ, ऐसे कंडीशन में डिस्टेंस तो जुड़ता ही जाना चाहिए। तो एरिया आपको ऐड ही करना है। ये छोटी मोटी मिस्टेक बच्चों से हो जाती है। तो डिस्टेंस के लिए ऊपर भी पॉजिटिव, नीचे भी पॉजिटिव।
डिस्प्लेसमेंट के लिए ऊपर पॉजिटिव नीचे नेगेटिव। कोई दिक्कत? पर्टिकुलर क्लियर है, सारी बातें दिमाग में सेट हो गई हैं, तो ये दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है। तो वीटी ग्राफ की स्लोप आपको एक्सेलरेशन बताती है और वीटी ग्राफ का एरिया अंडर द ग्राफ आपको डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों बता सकता है, डिपेंडिंग वहां पे क्वेश्चन में क्या आया है। चलो एक क्वेश्चन से समझाता हूं जिससे कहानी एकदम क्लियर हो जाए। तो यहां पर एक क्वेश्चन है, आराम से पढ़ लीजिए, आप चाहो तो वीडियो को पॉज कर लो और एक बार अपनी तरफ से आंसर निकाल लो, फिर आप इस वीडियो को कंटिन्यू भी कर सकते हो। तो चलो स्टार्ट करता हूं मैं पढ़ना। The velocity time graph of a body moving in a straight line is shown in the figure. एक वीटी ग्राफ है जो कि यहां पे फिगर में दिख रहा है आपको। The ratio of displacement to the distance travelled by the body in time zero to ten second. Zero से दस सेकंड, देखो ग्राफ देखो, जीरो से दस सेकंड का ग्राफ बना हुआ है और आपको इसके अंदर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बताना है। वीटी ग्राफ के अंदर डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट। तो बस एक बात का ध्यान रखना है, डिस्प्लेसमेंट निकालते समय नीचे के एरिया को नेगेटिव लेना है, माइनस करना है, और डिस्टेंस निकालते समय नीचे के एरिया को प्लस करना है। तो सारे एरिया निकाल लेते हैं जल्दी जल्दी। तो पहले ये एरिया निकाल लेते हैं फटाफट फटाफट। तो ये एरिया कितना हो जाएगा बच्चों, ये भी 2023 का क्वेश्चन है, वेरी गुड। तो ये एरिया कितना हो जाएगा, आठ दो सोलह, ठीक है। चलो ये एरिया देखते हैं, ये एरिया कितना हो जाएगा, ये एरिया हो जाएगा चार दुनी, दुनी हो गया ना, चार दुनी आठ, ओके। ये एरिया कितना हो जाएगा, ये हो गया चार और ये हो गया चार, ये वापस से सोलह, ठीक है। ये एरिया कितना हो जाएगा, दो चौक आठ, ये भी वापस से आठ, ठीक है। तो मैंने चार सेक्शन के चार एरियाज निकाल लिए, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। ये चार दूनी आठ और ये भी चार दूनी आठ, सही है। एरिया वो चेक कर लेने। अब एक बार क्या करते हैं, सबका एरिया निकाल के ऐड कर लेते हैं। ऐड कर दिया तो बन जाएगा डिस्टेंस। तो बेटा डिस्टेंस के लिए फट सीना एरिया ऐड कर देते हैं। तो ये हो गया सोलह सोलह बत्तीस, बत्तीस आठ चालीस, चालीस आठ फोर्टी एट, फोर्टी एट। कोई दिक्कत? ये आ गया डिस्टेंस मीटर्स में। और अगर डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो डिस्प्लेसमेंट देखते हैं कितना आएगा। तो सोलह सोलह तो जुड़ेगा लेकिन आठ आठ कटेगा, और आठ आठ अगर एक सोलह को मार देगा तो आंसर आएगा सोलह। तो डिस्प्लेसमेंट सोलह और डिस्टेंस आठ, सॉरी फोर्टी एट। और अगर हम दोनों का रेशियो निकालें, किसका रेशियो निकालना है ध्यान से देखिएगा, the displacement to the distance, displacement ऊपर रखना है, डिस्टेंस नीचे रखना है, वन इज टू थ्री का रेशियो बनेगा and one is to three is option four. Easy, समझ में आ रहा है? तो आपको वीटी ग्राफ नजर आया, छूटते ही एरिया निकाल लेना डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के लिए, और स्लोप निकाल लेना एक्सेलरेशन के लिए। ओके, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगले टाइप के ग्राफ की, जिसको बोलते हैं acceleration versus time graph, AT graph. प्यार से क्या कहते हैं इसको, AT graph, A versus T graph, acceleration versus time graph. अब बच्चों अगर आपको एक्सेलरेशन वर्सेस टाइम ग्राफ मिल गया तो ऐसी कंडीशन में इस ग्राफ से एक ही बात पता चलती है, वो एक बात भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। सो एटी ग्राफ के अंदर फिर से टेढ़ा मेढ़ा बना लेते हैं। अगर अगेन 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 अगर मैं यहां से यहां तक का एरिया निकालूं तो आपको पता है एरिया इंटीग्रेशन से निकलेगा। और अगर इंटीग्रेशन करने की कोशिश करूं, एरिया सॉरी एक्सेलरेशन इनटू छोटू टाइम है, एक्सेलरेशन इनटू छोटू टाइम। देखो स्ट्रिप का एरिया, स्ट्रिप स्ट्रिप पतली सी, ये पतली सी जो पट्टी है, पट्टी, इस पट्टी का एरिया, एरिया इनटू छोटू टाइम, और एरिया इनटू छोटू टाइम को अगर मैंने इंटीग्रेशन कर दिया तो ऐसे पतली पतली स्ट्रिप जुड़ जाएंगी, ऐसी सारी सारी स्ट्रिप अगर जुड़ गई तो ये बन जाएगा area into time, area into time, sorry acceleration into time. क्या बन जाता है? एक्सेलरेशन होता है डीवी बाई डी टी है। तो डीवी बाई डी टी में dt dt अगर कट गया तो ये किसका इंटीग्रेशन हो जाएगा? ये डीवी का इंटीग्रेशन हो जाएगा, है जी। और अगर ये डीवी का इंटीग्रेशन है तो ये क्या है? ये वेलोसिटी नहीं है, नहीं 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 वेलोसिटी नहीं है, ये चेंज इन वेलोसिटी है। यहां पे गड़बड़ करते हैं बच्चे, बच्चे क्या बोलते हैं, वेलोसिटी आई, वेलोसिटी नहीं आई, चेंज इन वेलोसिटी आई। तो अगर मैं इसका इंटीग्रेशन करता हूं, सो ए डी टी का integration, that is area under the graph, area under the graph will give you change in velocity. इस बात को अच्छे से नोट कर लो कि तुम्हारा एरिया तुम्हें वेलोसिटी का चेंज देता है, हमेशा ध्यान रखना। अगेन सेम बात है रिपीटेड, अगर एरिया नीचे की तरफ है तो फिर आपको वापस से उसको नेगेटिव लेना है, एरिया ऊपर की तरफ है तो वापस से आप उसको पॉजिटिव लेंगे। अब यहां पर एक फिर से कंफ्यूजन क्रिएट होता है बच्चों का कि सर कल के दिन अगर उन्होंने स्पीड का चेंज पूछा तो हम नीचे का एरिया फिर पॉजिटिव कर देंगे जैसे आपने डिस्टेंस में करवाया। ना बाबा, ना बाबा, ऐसा मत करना, गलती हो जाएगी, बहुत बड़ी गलती हो जाएगी, मिस्टेक हो जाएगा भाई साहब, मिस्टेक। क्यों मिस्टेक हो जाएगा? क्योंकि स्पीड के केस में आपको दोनों स्पीड ही चाहिए, इंस्टेंटेनियस इनिशियल और इंस्टेंटेनियस फाइनल, है ना। तो ऐसी कंडीशन में आप ये गलती बिल्कुल मत करना कि आप नीचे का एरिया भी जोड़ते जा रहे हो, ऊपर का एरिया भी जोड़ते जा रहे हो, ऐसा गड़बड़ ना करें, राइट। तो याद रखिएगा स्पीड इंस्टेंटेनियस स्पीड से बनता है, उन दोनों के डिफरेंस के चेंज से बनता है, और उसके लिए आपको एरिया प्लस या माइनस दोनों जैसे हैं वैसे ही रखने हैं। सो डोंट, यहां लिख देते हैं, don't don't use positive area, positive area या don't make negative area as positive, don't make negative area as positive when it comes to speed, when it comes to speed change, speed change. तो फिर सर निकलेगी नहीं क्या? निकलेगी ना। वेलोसिटी के चेंज का मॉड कैसे निकलता है? स्पीड का चेंज, स्पीड का चेंज बनता है वेलोसिटी के चेंज का मॉड। बस अगर ये नेगेटिव आए तो पॉजिटिव कर देना, बस खत्म। स्पीड का चेंज ऐसे निकालना है, ठीक है जी। तो एक छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है बच्चों, कभी कभी गड़बड़ हो जाती है बच्चों से, इसलिए वो पछताने लगते हैं। तो एटी ग्राफ का एरिया आपको चेंज इन वेलोसिटी बताता है, और अगली बार से आपको ध्यान रखना है कि स्पीड के चेंज को निकालने के लिए कभी आपको नीचे का एरिया नेगेटिव नहीं लेना है, जैसा है वैसे ही सॉल्व करना है, एंड में उसका मॉड लगा देना है, ठीक है। ओके, सो इस पे आने वाला क्वेश्चन कराते हैं आपको, question based on graph and AT graph आपके सामने है। तो आराम से क्वेश्चन पढ़ेंगे, सारे लोग इसको करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन देख लेते हैं, नीचे ऑप्शन है अपने पास। The acceleration time graph of a particle moving in a straight line is shown in the figure. AT graph आपके सामने है, एटी ग्राफ, अरे ऐसा सीरियस, हाँ ऐसे ट्रायंगल जैसा ग्राफ दिख रहा है, राइट। आपको पूछा है the velocity of the particle at time t equals to zero is two metre per second. Zero time पर इनिशियल वेलोसिटी दो मीटर पर सेकंड है। अब कोई बच्चे कहते हैं, पता नहीं क्यों दिए, होगा दिया होगा, ठीक है। The velocity after two second, आपको दो सेकंड के बाद की वेलोसिटी बतानी है। चलो तो दो सेकंड के बाद कितना वेलोसिटी में चेंज आ गया होगा वो कैसे निकलेगा? एरिया अंडर द ग्राफ से। और एरिया कैसे निकलेगा? सर एरिया तो हमें दिख रहा है, कोई इंटीग्रेशन नहीं करना। Half base into height, half base कितना है? बेस है टू, और हाइट कितनी है? हाइट है चार। तो हाफ बेस इंटू हाइट मारा, चार मीटर पर सेकंड का एरिया तैयार है। एरिया मीटर पर सेकंड में आता है, यूनिट सिस्टम चेक कर लेना। सो एरिया मीटर पर सेकंड में आएगा क्योंकि यही है change in velocity, this is change in velocity. अब बहुत बच्चे बस यहीं तक सांस भर के चार मीटर पर सेकंड ढूंढते हैं और खट सीना आंसर लगा देते हैं। बेटा इन्हीं चीजों से बचना है। There is a very little gap between getting the answer and between getting the right answer. एक बहुत छोटा सा अंतर है राइट आंसर में और आंसर में। ये एक आंसर है, बट क्या ये सही आंसर है? तो ये पता क्या होता है, जब हम लोग कर रहे होते हैं सॉल्व तो भावनाएं हमारी इतनी आगे बढ़ के काम कर रही होती है, हम इतने इमोशनली हो जाते हैं, इमोशनली काम करने लगते हैं कि हम लोग उस इमोशन पे कंट्रोल नहीं कर पाते। और जैसे हमारा ऑप्शन या हमारा कोई भी वैल्यू किसी से भी मैच करता है, हम खट सीना उस पर टिक मारते। पहली बात तो मैच कर रहा है, यही बड़ी बात है, और कर रहा है तो फिर जल्दी टिक करो, आगे बढ़ते हैं। बट ध्यान रखिए ये वेलोसिटी नहीं आई, ये वेलोसिटी का चेंज आया है। इसको अब हम लिखेंगे फाइनल माइनस इनिशियल, ये आएगा हमारा चार, और अब हम इनिशियल को पुट करेंगे दो, इनिशियल इसलिए दिया गया था दो, तो अगर इनिशियल को दो रखेंगे तब हमारा आंसर आएगा छह, राइट। तो सही आंसर चार नहीं है, सही आंसर छह, राइट, क्लैरिटी है। तो ये है हमारा एटी ग्राफ। तो मैंने आपको एक्सटी समझा दिया, मैंने आपको वीटी समझा दिया, मैंने आपको एटी ग्राफ समझा दिया। अब आगे बढ़ते हैं। इसी में पहले जल्दी जल्दी सारे ग्राफ्स का ओवरव्यू दे देता हूं, एक बार जल्दी से आइडिया दे देता हूं कि कौन सा ग्राफ कैसा दिखता है, उसका कैसा क्वेश्चन आता है, जिससे आपको सारे ग्राफ्स का एक एक आइडिया लग जाए। सिमिलरली एक टाइप का थोड़ा सा रेयर केस ग्राफ्स बताता हूं, जैसे कि वीएक्स ग्राफ, जिसको हम वेलोसिटी वर्सेस पोजीशन ग्राफ कहते हैं। अब इसमें क्या होता है, यहां पे वेलोसिटी बना देते हैं और यहां पे पोजीशन बना देते हैं।
अब इस ग्राफ को देखते ही बच्चा कहता है यार ना ये एक्स टी है, ना ये वी टी है, ना ये ए टी है, और घर से अगर पढ़ के नहीं गया है तो बहुत बड़ी समस्या है। तो वी एक्स ग्राफ की भी कुछ खास बात होती होगी, इसलिए ये पढ़ाया जाता है। अच्छे से देखना इसकी खास बात क्या है। लेट्स से कि ये आपका एक वी एक्स ग्राफ है और वी एक्स ग्राफ में जो चीज पूछी जाती है वो एक ही है, दैट इज एक्सेलरेशन। तो वी एक्स ग्राफ में एक्सेलरेशन कैसे निकलेगा, जरा ध्यान से सोचना, ठीक है। लेट्स से आपको पता है कि एक्सेलरेशन निकालने के लिए डिफरेंशिएशन तो करना ही पड़ेगा, एरिया वेरिया से तो यहाँ कुछ नहीं मिलेगा, तो v का कुछ एक्सेलरेशन का डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन नहीं करना है। अब आपको एक तरीके से ध्यान होना चाहिए कि हम अपने एक्सेलरेशन को dv बाई डी टी तो लिखते थे, लेकिन कभी-कभी बगल में dx का मल्टीप्लाई dx का डिवाइड करके, dx का मल्टीप्लाई dx का डिवाइड करके यहां पे dx बाई dt को v लिख देते थे वापस से, और अगर यहां पे v लिख दे तो ये बन जाता था v dv by dx। It is a very rare case, कम यूज होता है लेकिन आता है v dv by dx। अब बच्चों v dv by dx अगर एक्सेलरेशन होता है और यहाँ पे vx ग्राफ है, तो हमारे दिमाग में क्या चिंगारी आनी चाहिए, हमारे दिमाग में क्या स्पार्किंग होनी चाहिए, दैट इज कि अगर मैं इस ग्राफ की स्लोप निकालूं, है सुनना सुनना, अगर इस ग्राफ की किसी पॉइंट पे स्लोप निकालूं, है इस ग्राफ की स्लोप टेन थीटा, तो बेटा टेन थीटा कैसे बनता है? टेन थीटा होती है स्लोप, स्लोप कैसे बनती है सर? वो बोला ना आपने dy by d x, d y की जगह dv, dx की जगह dx, तो क्या ये एक्सेलरेशन आया? नहीं, dv बाई dx थोड़ी ना एक्सेलरेशन है, v dv by dx acceleration है, dv बाई dx तो स्लोप है, तो क्या स्लोप एक्सेलरेशन है? नो, मैं यहां लिख देता हूं slope is not acceleration, slope is not acceleration, ध्यान रखें स्लोप इज नॉट एक्सेलरेशन। लेकिन अगर इसी स्लोप को मैं इस टाइम की वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दूं, या इस पोजीशन की उस टाइम की या उस पोजीशन की वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दूं, उस पोजीशन पे कुछ वेलोसिटी भी तो होगी करस्पॉन्डिंग, करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी, उस करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो यही एक्सेलरेशन बन जाएगा। देखो कैसे, वही वेलोसिटी से स्लोप को मल्टीप्लाई कर देना है, और स्लोप क्या है? dv बाई dx। तो स्लोप इनटू करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी लिख दूं मैं, slope into corresponding, corresponding velocity at that point, corresponding velocity, उस पॉइंट पे क्या वेलोसिटी है, उस स्लोप को उस करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दो, तैयार हो जाएगा तुम्हारे पास एक्सेलरेशन। अब ये बात थोड़ा सा डाइजेस्ट करने में बच्चों को प्रॉब्लम आती है, इसीलिए हम इस पे भी एक सवाल चटकाएंगे। तो पहले इसको अच्छे से देख लो, यहाँ पे स्लोप से डायरेक्ट कुछ नहीं मिलता, लेकिन उसी स्लोप से करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी को मल्टीप्लाई कर दो तो आपको एक्सेलरेशन मिलना स्टार्ट हो जाता है। चलो आओ एक क्वेश्चन करा दें, ये वाला क्वेश्चन पढ़ो।
सो ये वाला क्वेश्चन करेंगे, v और x graph का क्वेश्चन है, अच्छे से देखना। The vx graph of a particle is given, यहां पे शोन है velocity versus position graph. Its acceleration when position is चार, जब पोजीशन चार है, पहले चेक करो पोजीशन चार है, जब पोजीशन चार है तो वेलोसिटी भी चार है, ओके ये मिलेगा, मदद करेगा। और क्या आपको स्लोप निकालना आता है? हाँ सर, तो स्लोप बनती है टेन थीटा से, और टेन थीटा यहां तो स्ट्रेट लाइन है, तो स्ट्रेट लाइन में टेन थीटा बन जाएगा delta y by delta x, delta y by delta x. चलो तो डेल्टा वाई ध्यान से, डेल्टा वाई यहां पे डेल्टा वाई कितना हो गया चार, और डेल्टा एक्स कितना हो गया, डेल्टा एक्स तीन और पांच दो, तो delta y by delta x मतलब चार बटे दो, और चार बटे दो की स्लोप कितनी हो गई, ये तो दो ही हो गया। तो ये दो यूनिट सिस्टम, ध्यान रखिए ऊपर चल रहा है मीटर पर सेकेंड और नीचे चल रहा है सेकंड, तो मीटर पर सेकंड और सेकंड मतलब ऊपर वेलोसिटी डीवी मीटर पर सेकंड और नीचे टाइम नहीं, टाइम नहीं चल रहा, पोजीशन चल रही है मीटर, तो ऊपर मीटर पर सेकंड नीचे सेकंड नहीं metre, metre per second metre, तो ये बनेगा सेकंड इनवर्स, सेकंड इनवर्स करके देख लो, dv by dx metre per second upon metre, metre metre cancel, second inverse, right. Slope clear हुआ? अगर तुम्हें स्लोप क्लियर हुआ तो फिर तो तुम्हें बस एक काम करना है, एक्सेलेरेशन बनाने के लिए करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी को स्लोप से मल्टीप्लाई करना है। दोबारा बोलता हूं, करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी को स्लोप से मल्टीप्लाई करना है। चार पे करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी भी चार है, तो चार पे करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी चार है और स्लोप है टू। एक बात का ध्यान रखें कि ये स्लोप ढलान है, और अगर ये ढलान है तो ये स्लोप आपकी नेगेटिव होनी चाहिए, ठीक है। और अगर हम नेगेटिव साइन का इस्तेमाल करें तो आंसर होगा minus eight metre per second square. You can check, answer check कर सकते हैं, क्योंकि एट भी ऑप्शन था, माइनस एट, इसलिए मैंने एंड में नेगेटिव साइन लगाया, चालाकी करी मैंने, क्योंकि मुझे समझ में आ गया कि अरे नहीं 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 गलती हो जाएगी, प्लस आठ भी है माइनस आठ भी ऑप्शन में, तो आपको टेन थीटा प्लस माइनस के साथ लिखना है, क्योंकि acceleration is a vector quantity, इसका प्लस माइनस के बहुत मायने हैं, ठीक है भाई। तो आपको ये देखो किस टाइप का जबरदस्त सवाल करने का मौका मिला अगर आप वीएक्स ग्राफ को अच्छे से पढ़ के जाते हो। सर क्या ऐसे अटपटे एक आध ग्राफ और है क्या? बिल्कुल है बेटा। अगला ग्राफ देखो, एक्सेलरेशन वर्सेस पोजीशन ग्राफ। कौन सा graph? Acceleration versus position, also known as AX graph. AX graph, acceleration versus position, AX graph. अब एएक्स ग्राफ की कोई खास बात क्या, इसका भी कुछ मिलता है क्या इसकी स्लोप से? नहीं, इसकी स्लोप से कुछ नहीं मिलता, लेकिन इसके एरिया से कुछ मिलता है। बताता हूं कैसे, आराम से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं चीजें।
आप जितनी चीजें मेरे से पढ़ रहे हैं उतनी चीजें आप सेल्फ एनालाइज भी कर सकते हैं अगर आपको छोटी छोटी बातें पता होती हैं। इसलिए मैं कोई चीज रटाना नहीं चाहता कि आप बैठ के सुबह सुबह उठ के रट रहे हैं एक्स टी ग्राफ की स्लोप से ये मिलता है, वी टी, आपको वो कैलकुलस के जो बेसिक्स होते हैं उन्हीं से पता चल जाएगा कि इससे क्या मिलेगा और इससे क्या नहीं मिलेगा। जैसे, जैसे मान लो पेपर में गए हम, पेपर में एक्स ग्राफ आ गया, हम भूल गए, भूला, भूल गए हम, क्या भूल गए, क्या मिलता था। अब एक चीज का ध्यान रखना, जो एक्सेलरेशन है उसको डिफरेंशिएट करके कोई टर्म नहीं बनता, लेकिन वेलोसिटी को डिफरेंशिएट करके एक्सेलरेशन बनता है, पोजीशन को डिफरेंशिएट करके वेलोसिटी बनती है। इसका मतलब एक्सेलरेशन ऑलरेडी दिया है तो डिफरेंशिएशन दोबारा करोगे तो शायद ही कुछ मिल पाए, राइट। तो एक्सेलरेशन का डिफरेंशिएशन इज जर्क, जर्क वगैरह हम पढ़ते नहीं अपने सिलेबस में, हम केवल ये ध्यान रखते हैं कि एक्सेलरेशन है तो कुछ इंटीग्रेशन से ही मिलना चाहिए। और अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है नहीं नहीं सर मुझे चेक करना है तो चेक करके देख लो, D A by D X. Now what is D A by D X? Nothing. But अगर आप ए डी एक्स लिख लोगे तो देखो एक फीलिंग आएगी आपको, मैं बताता हूं फीलिंग क्या है। लेट से मैंने इसके अंदर का एरिया लिखने की कोशिश करी और मुझे पता है जो एरिया होता है, छोटा सा एरिया, उसको लिख सकते हैं, या एरिया को integration of, integration of A D X, right, X initial से एक्स फाइनल। अब ए को मैं लिख सकता हूं V D V by D X, क्योंकि बगल में डी एक्स दिख रहा है। मैं इसको डी टी क्यों लिखूं, D V by D T क्यों लिखूं, जब बगल में डी एक्स ही दिख रहा है तो मैं इसको V D V by D X लिखूंगा ना। अब मैंने इसको लिखा V D V by D X और यहां डी एक्स, ओ भाई साहब डी एक्स डी एक्स ने मार दिया, अरे ये तो वी डी वी रह गया, अरे वी डी वी रह गया, इसका मतलब ये तो V square by two U से we, limits किसकी हो गई, वेलोसिटी की। तो मतलब बेसिकली ये रह गया V square minus U square by two. तो जो एरिया है वो V square minus U square by two के बराबर होता है। सर तो ये याद तो नहीं कर पाएंगे हम, बिल्कुल सही बात है, याद तो नहीं रहेगा, इतना बड़ा सिलेबस है, इलेवेंथ है, ट्वेल्थ है, इतने सारे चैप्टर्स हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स सब अलग अलग है, तो इतनी चीजें याद तो नहीं, लेकिन फिर से कैलकुलस की मदद से वहां पहुंचता तो जा सकता है। एक्सेलरेशन को लिखा V D V by D X, D X को डी एक्स से मारा, वी डी वी का integration V square by two, limits U से वी, खेल खत्म, राइट। अब क्या इस पे सवाल आया है नहीं आया है तो मेरे को पता है बच्चों के प्रश्न होता है हमेशा, सवाल दिखाओ, सवाल, सवाल देखो आप, सवाल आपके सामने है। The acceleration position graph of a particle moving in a straight line along x-axis is shown in the figure. AX graph है, AX graph. आगे पढ़ते हैं। The particle starts from rest, from origin, the maximum speed of the particle is. आपको पार्टिकल की मैक्सिमम स्पीड बतानी है। अब बच्चों स्पीड मैक्सिमम कब तक होगी? जब तक गाड़ी एक्सेलरेट करती रहती है। गाड़ी एक्सेलरेट करती रहेगी, करती रहेगी, करती रहेगी, करती रहेगी, जब तक उसका एक्सेलरेशन पॉजिटिव रहेगा तब तक उसकी वेलोसिटी खच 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 बढ़ती ही रहेगी। ये बात क्लियर होती है। So if acceleration is positive velocity increases.
कब वेलोसिटी डिक्रीज करनी स्टार्ट होती है? जब नेगेटिव एक्सेलरेशन आता है। तो देखो आप ग्राफ देखो कैसा है, ग्राफ देखो ऐसे आ रहा है, नीचे चला गया, नीचे चला गया मतलब नेगेटिव एक्सेलरेशन आ गया, और नेगेटिव एक्सेलरेशन का मतलब यहां से गाड़ी की वेलोसिटी कम होनी स्टार्ट हो गई। तो अगर वो आपसे कहते हैं बताओ वहां तक की बात बताओ जहां वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, तो आप कहना कि वेलोसिटी मैक्सिमम तब होती है जब एक्सेलरेशन जीरो होता है। सुनने में अटपटा लगता है, वेलोसिटी मैक्सिमा टच करती है जब एक्सेलरेशन जीरो होता है। तो आपको केवल इस पॉइंट पे रुक जाना चाहिए है। एक्सेलरेशन जहां ही जीरो हुआ वहीं आपको रुक जाना है कि भैया इसके बाद नेगेटिव एक्सेलरेशन है, इसके बाद मेरी स्पीड कम होगी, मेरी वेलोसिटी कम होगी, मैं बस यहीं तक का आंसर निकालूंगा, तो यही मेरी मैक्सिमम वेलोसिटी होगी। अब कितनी होगी उसके लिए आपको ये एरिया चाहिए पड़ेगा। तो ये एरिया बहुत ही आसान है, हाफ बेस इंटू हाइट। तो एरिया को निकाल लेते हैं, half base into height. Base आपको दिख रहा होगा टू, हाइट आपको दिख रही होगी चार, तो two into four, two two cancel, तो एरिया निकल गया। लेकिन क्या ये एरिया ही मैक्सिमम वेलोसिटी है? नो, ये एटी ग्राफ नहीं है, ये चेंज इन वेलोसिटी नहीं है, ये ए एक्स ग्राफ है। और ए एक्स ग्राफ के नीचे का area v square minus u square by two के बराबर होता है। तो मैं क्या करूंगा, इसको पुट करूंगा equals to v square minus u square by two equal to चार। आई मेरी बात समझ में? अच्छा, कुछ तरीके ऐसे भी हैं, कुछ बच्चे बोलते हैं सर इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि हम इसका फंक्शन लिख लें, इसका फंक्शन लिख लें। फंक्शन क्या बनेगा इसका? Straight line function y equal to m x plus c से, और फिर ए को v d v by d x लेके इंटीग्रेट कर लें। आप ये भी कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपके दिमाग में वो चमकता है तो वो चमकाइए, ये चमकता है तो ये चमकाइए, आंसर आना चाहिए, दैट्स इंपॉर्टेंट, राइट आंसर आना चाहिए। तो u आपका जीरो है स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट ओरिजिन, तो ओरिजिन में u आपका जीरो है, v स्क्वायर हो जाएगा आठ और v हो जाएगा अंडर रूट आठ, जिसको लिख सकते हैं two root two metre per second. तो बेटा two root two metre per second हमारा फाइनल आंसर होना चाहिए, two root two metre per second. Clear एकदम? कहानी जबरदस्त, मजा आ रहा है। तो देखो इतने टाइप के ग्राफ मैंने अभी बता दिए, कौन कौन से? Position time, velocity time, acceleration time, position और वेलोसिटी मतलब v x graph, a x graph, और एक लास्ट और देख लो, मजा आ जाएगा, लास्ट एक और देख लो, उसके बाद तो तुम बोलोगे कि अरे सर अब आप बताओ मैं क्या करना है, ठीक है। तो एक और देख लो जिसको बोलते हैं velocity square versus position graph. कभी कभी एकदम रेयरेस्ट केस में ना, once in a blue moon type का, दस पांच साल में एक आध बार ऐसा चमक के आ जाएगा बाहर, v square versus position graph. तो अगर यहां पर मैं वेलोसिटी का स्क्वायर लिख दूं और यहां पर मैं पोजीशन लिख दूं, अगेन जैसी वेलोसिटी को देखते हो तो क्या समझ में आता है, इसके स्लोप से कुछ मिल सकता है? हाँ सर, स्लोप में फीलिंग आ जाती है।
राइट। तो v square का x के साथ ग्राफ जब बनाते हो तो उसकी स्लोप में एक फीलिंग होती है। आओ स्लोप देखते हैं। स्लोप बनती है tan theta से, tan theta बनता है dy by D x से, और tan theta का dy by D x करूं तो y की जगह वेलोसिटी का स्क्वायर है और x की जगह x है। और अगर वेलोसिटी के स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करूं तो v square का differentiation two v d v by d x या टू we और बगल में dv by D x, क्योंकि x नीचे रह जाएगा। तो v square का टू we और फिर v dv by d x, dv by d x अलग से दिखेगा, राइट। डिफरेंशिएशन आता है तो v square का टू we और क्योंकि v का डिफरेंशिएशन हो रहा है तो dv by D x बगल से लिखना पड़ेगा, राइट। अब बच्चों इसमें आपको दिख रहा होगा v dv by dx और v dv by dx is acceleration. तो मतलब इसका स्लोप होता है, स्लोप होता है ट्वाइस ऑफ एक्सेलरेशन। कौन सा ग्राफ है ये? V square versus x का। रेयर, रेयर, यहां लिख देता हूं रेयर, रेयर, ये मिलती नहीं है प्रजाति, ये प्रजाति ढूंढनी पड़ती है। बट सवाल है मेरे पास, मैं आपको सवाल दिखाता हूं। ये लो, सवाल है मेरे पास। 2021 JEE Mains 2021 के पेपर में v square versus x का ग्राफ आया था और सवाल क्या पूछा गया था पढ़ लीजिए। A particle is moving with a constant acceleration a। Particle कैसा चल रहा है? एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से चल रहा है। सवाल आया था we square x graph जो दिया है बताओ उसका एक्सेलरेशन क्या होगा। तो जैसा आपको पता चला इसका स्लोप ही एक्सेलरेशन बताएगा, लेकिन डबल ऑफ एक्सेलरेशन। तो इसकी स्लोप निकालना कितना आसान है, लिख लो जल्दी से। Tan theta, tan theta is equal to perpendicular upon base. तो बेटा अगर मैं यहां से लाइन खींचूं, राइट, यहां से लाइन खींच लूं ऐसे, tan theta यहां से निकाल लूं, तो ये लंबाई कितनी बची? 80 20 60, और ये लंबाई कितनी बची? 0 30 30। तो 30 और 60, 60 बटे 30, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। बट ये tan theta 2 लिख दिया और यहां पे 2 चमका दिया, गलत हो गया। पता होना चाहिए ये twice of acceleration, this is twice of acceleration. तो acceleration will be 2 2 cancel, 1 metre per second square. बस इसका आंसर इंटीजर टाइप क्वेश्चन था, समझ में आया? तो आप X T, V T, A T, A X, V X, V square X, इन सारे ग्राफ्स में थोड़े थोड़े कंफर्टेबल हो जाओ, क्योंकि अगर आप इन ग्राफ्स में कंफर्टेबल हैं, किसके अंदर क्या छुपा हुआ है, किसका एरिया क्या बताता है, किसका स्लोप क्या बताता है, किससे क्या निकलता है, तो आप ये मान लीजिए कि मैक्सिमम क्वेश्चन जो टाइप्स होते हैं, 80-85% जो क्वेश्चन टाइप्स होते हैं वो इन्हीं कैटेगरी में फॉल करते हैं।
तो बच्चों अगर आपको इतनी बात समझ में आ गई तो हम लोग अपने स्टार्ट कर सकते हैं नेक्स्ट पार्ट से, जिसमें मैं आपको अलग-अलग मोशन के टाइप के ग्राफ बनाना सिखाता हूं। तो चलिए अलग-अलग टाइप के मोशन के ग्राफ बनाना सीखते हैं। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टाइप का graph, that is the graph of uniform motion. अब बच्चों यूनिफॉर्म मोशन का मतलब क्या होता है, पहले वहां से स्टार्ट करते हैं। तो जब भी मैं आपसे कहता हूं यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा, और मोशन मतलब एक जैसा मोशन। अगर आप एक ही वेलोसिटी से एक ही डायरेक्शन में, पर्टिकुलर डायरेक्शन में चले जा रहे हैं, चले जा रहे, चले जा रहे, चले जा रहे, तो इसका मतलब आपका मोशन यूनिफॉर्म है। और ऐसे टाइप के मोशन को आप नॉन एक्सेलरेटेड मोशन भी कह सकते हैं। इसका मतलब जब भी आपसे बोला जाए यूनिफॉर्म मोशन, इसका मतलब सबसे पहले लिखना है एक्सेलेरेशन जीरो, हम एक्सेलरेट नहीं करेंगे। और अगर हम एक्सेलरेट नहीं करेंगे तो हमारी वेलोसिटी कांस्टेंट रहने वाली है, magnitude as well as direction, magnitude और डायरेक्शन दोनों कांस्टेंट रहने वाले हैं। अब बच्चों अगर एक्सेलेरेशन जीरो का कोई ग्राफ बनाने को बोलूं तो मैं कैसे बनाऊंगा, पहले एटी, फिर वीटी, फिर एक्सटी, ऐसे बनाते हैं, ठीक है। तो पहले एटी ग्राफ बनाते हैं, एटी एक्सेलेरेशन टाइम। और जैसा मैंने कहा एक्सेलेरेशन जीरो है तो जीरो का ग्राफ कैसे बनेगा, अरे सर ये तो बनेगा ही नहीं, बनेगा ही नहीं। जीरो का ग्राफ तो ऐसा दिखेगा, डेड, डेड, मर गया, जीरो। तो जीरो का ग्राफ तो ऐसा दिखना चालू हो जाएगा, इसलिए एटी ग्राफ आप बनाएं ब्लैंक सा दिखेगा, राइट। ओवरलैपिंग टाइम एक्सिस भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो इसको ब्लैंक भी बोल देते हैं, डेड बोल देते हैं, ब्लैंक बोल देते हैं, और ओवरलैपिंग ब्लैंक भी बोल सकते हैं, या overlapping, overlapping time axis, time axis को ओवरलैप कर जाएगा, पैरेलल नहीं ओवरलैप। बट अगर बात करें वीटी ग्राफ की, अरे वेलोसिटी तो है ना दादा, तो वेलोसिटी कैसी है तुम्हारी, कांस्टेंट। और जैसा मैंने तुम्हें शुरू से पढ़ाना स्टार्ट किया था वो सारी बातें काम आएंगी। कॉन्स्टेंट्स के ग्राफ ऐसे बनते हैं सपाट, तो y इक्वल्स टू कांस्टेंट की जगह यहां है वेलोसिटी इक्वल्स टू कांस्टेंट, और अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो सपाट ग्राफ बनेगा। तो सपाट यहां पर कुछ इस तरीके का नजर आएगा। लेकिन अब डिपेंड करता है कि सपाट ऐसा बनाए या सपाट ऐसा बनाए। सर किस बात पे डिपेंड करता है? डिपेंड करता है तुम्हारी वेलोसिटी कैसी है। अगर तुम्हारी वेलोसिटी पॉजिटिव है तो सपाट ऊपर दिखेगा, लेकिन अगर तुम्हारी वेलोसिटी नेगेटिव है तो सपाट नीचे भी दिख सकता है। तो वेलोसिटी डिपेंड करता है कैसी है। अब मान लीजिए आप पार्टिकल उल्टे ही उल्टा चले आ रहा है, तो अगर पार्टिकल उल्टा ही उल्टा चले आ रहा है तो ऐसी कंडीशन में वेलोसिटी नेगेटिव है, नेगेटिव वेलोसिटी का ग्राफ नीचे दिखाना है, राइट। सिमिलरली, और सबसे मजेदार होगा इसमें पोजीशन टाइम ग्राफ। अब बेटा पोजीशन टाइम ग्राफ के लिए कुछ सोचना पड़ेगा, कोई इक्वेशन सोचनी पड़ेगी। तो बेटा नाइन्थ क्लास में अगर यूनिफॉर्म मोशन आ जाता था, आपसे पूछते थे भैया डिस्प्लेसमेंट निकालो, तो डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते थे? सर आप हमें वेलोसिटी बता दो, आप हमें टाइम बता दो, हम वेलोसिटी को टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे। कोई इक्वेशन, कोई कैलकुलस की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यूनिफॉर्म मोशन है। यूनिफॉर्म मोशन का मतलब ही ये होता है, उसका एसेंस ही ये होता है कि वेलोसिटी लगातार एक सी है, और वेलोसिटी अगर एक सी है तो सीधा सीधा टाइम से मल्टीप्लाई करो, डिस्प्लेसमेंट तैयार है। तो अगर मैं डिस्प्लेसमेंट पूछूं कैसे लिखोगे, तो आप बोलोगे वेलोसिटी इंटू टाइम से। और डिस्प्लेसमेंट कैसे बनता है? पोजीशन के चेंज से। तो पोजीशन इनिशियल और फाइनल में जो अंतर होगा, राइट। इनिशियल लिखी एक्स नॉट, फाइनल लिखी x is equal to V T. तो बेटा पोजीशन का जो ग्राफ बनने वाला है वो बनने वाला है x not plus V T. इसको घूरो घूरो, पोजीशन का जो ग्राफ बनेगा वो बनेगा x not plus V T. इसलिए मैं शुरू से थोड़ी मैथमेटिक्स लेके चल रहा था जो अब काम आने वाली है। अब आपको पता है पोजीशन कौन सी एक्सिस पे, वाई पे, टाइम कौन सी एक्सिस पे, एक्स पे, और जो वाई है वो एक्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सर सर एक बार दोबारा बोलना, वाई जो है वो एक्स के, एक्स पे कौन है, टाइम, वाई पे कौन है, एक्स। पोजीशन जो है वो टाइम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब लीनियर ग्राफ बनना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर लीनियर ग्राफ बनाए तो लीनियर ग्राफ तो बहुत सारे हो सकते हैं, डिपेंडिंग शुरुआत में क्या था पोजीशन। लेट से हमने ओरिजिन से स्टार्ट किया, बच्चों ये ओरिजिन है, ठीक है, लेट से ओरिजिन से स्टार्ट किया और थ्री टू वन दौड़ गए पॉजिटिव में। तो पोजीशन ओरिजिन से स्टार्ट किया, मतलब इनिशियल पोजीशन जीरो है और वेलोसिटी पॉजिटिव है, तो स्लोप पॉजिटिव, इंटरसेप्ट जीरो, ग्राफ तैयार। अब आप कह रहे हैं नहीं नहीं सर सुनो, मैं यहां से स्टार्ट कर रहा हूं, मैं पोजीशन पॉजिटिव से स्टार्ट कर रहा हूं और मैं आगे ही दौड़ूंगा, मेरी वेलोसिटी भी पॉजिटिव है सर। तो अगर पोजीशन भी पॉजिटिव है और वेलोसिटी भी पॉजिटिव है तो फिर पोजीशन पॉजिटिव मतलब इंटरसेप्ट पॉजिटिव, इंटरसेप्ट पॉजिटिव और वेलोसिटी पॉजिटिव मतलब स्लोप भी पॉजिटिव, तो ऐसा बनेगा ग्राफ, राइट। तो वो स्ट्रेट लाइन कौन कौन सी बन सकती है और कैसे कैसे बन सकती है, ये सारी बातें आप खुद सोच सकते हो, सारी बातें खुद से सोच सकते हो। लेट से मैंने बोला सर मैं नेगेटिव पोजीशन से स्टार्ट करूंगा और थ्री टू वन धोखा, उल्टे पक गए। तो पोजीशन नेगेटिव पकड़ी पहले से माइनस एक्स नॉट और वेलोसिटी भी नेगेटिव पकड़ ली, मतलब पहले से वेलोसिटी पोजीशन नेगेटिव और वेलोसिटी भी नेगेटिव, स्लोप भी नेगेटिव, ग्राफ बन गया। तो आपको कौन सा टाइप का ग्राफ कब बनाना है ये आप इक्वेशन से देखेंगे। इसलिए बच्चों स्ट्रेट लाइन बनेगा, ये तो आम बात है, सारे बच्चे जानते हैं ये जीरो दिखता है तो ये ऐसा सीधा बनेगा और ये ऐसी खड़ी लाइन बन जाएगी। तो जब जब ये आता है ना वीटी ग्राफ, जब ये होता है ना वीटी ग्राफ, वीटी ग्राफ जब ये तो है ही नहीं, इसको तो छोड़ दो, वीटी ग्राफ अगर ये होता है ना तो अगला स्टेप, डांस का अगला स्टेप वन टू, एक्सटी ग्राफ ये हो जाता है, वीटी ग्राफ अगर ये तो एक्सटी ग्राफ ये होता है, फिक्स बात है, फिक्स। तो ये तो सब बना लेते हैं, लेकिन इसमें भी कौन सा ये ये भी इंपॉर्टेंट है इक्वेशन से। चलो बात करते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड, मजा आना स्टार्ट होगा अब जब हम बात करेंगे यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन की। यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड इसका मतलब इसके अंदर एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, इसके अंदर एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। मतलब अगर मैं इसका एटी ग्राफ बनाऊं, मैं हमेशा एटी से स्टार्ट करता हूं, अगर मैं इसका एटी ग्राफ बनाऊं तो एटी ग्राफ पॉजिटिव पॉजिटिव भी हो सकता है और एटी ग्राफ नेगेटिव भी हो सकता है। अभी पॉजिटिव से स्टार्ट करते हैं। लेट्स से एक्सेलरेशन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव के लिए ऐसा ग्राफ दिखेगा सपाट, इसका मतलब है एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट। यहां क्या बोला, एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट. कांस्टेंट के ग्राफ कैसे दिखते हैं, सपाट।
सपाट, राइट। लेकिन वेलोसिटी का ग्राफ क्या सपाट बनेगा? नहीं। अगर वेलोसिटी के लिए देखें तो हमें लिखनी पड़ेगी इक्वेशन ऑफ मोशन, क्योंकि जैसे ही एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है हमारी इक्वेशन ऑफ मोशन जिंदाबाद हो जाती है, और हमारी इक्वेशन ऑफ मोशन होती है v equals to u plus a t, s equal to u t plus half a t square, v square minus u square equals to two a s, s equals to u plus two n minus, है ना, u plus a by two two n minus one. तो हम लोग को यहाँ पे कौन सी लगानी है? हमें वी टी ग्राफ बनाना है। तो वी टी ग्राफ के लिए वेलोसिटी का टाइम के साथ रिश्ता चाहिए, वेलोसिटी का टाइम के साथ रिश्ता v equals to u plus a t, तो v equals to u plus a t, ठीक है। अब देखते चलना मैं कैसे कैसे बना सकता हूं। पहले देखो, पहचानना सीखो। वेलोसिटी टाइम के फिर से डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है। पिछली बार पोजीशन टाइम के प्रोपोर्शनल हुआ था तो स्ट्रेट लाइन बना था, और इस बार वेलोसिटी टाइम के प्रोपोर्शनल है, अगेन स्ट्रेट लाइन बनेगा। और स्लोप डिसाइड करने वाला कोई और नहीं, वो है एक्सेलरेशन। ये डिसाइड करेगा तुम्हारी स्लोप क्या होगी। ये देखो y equals to m x plus c की फीलिंग लो, ये y है, ये x है, ये m है, ये m है, ये c है। ये डिसाइड करेगा क्या होगा इंटरसेप्ट, y इंटरसेप्ट, राइट। अब देखो कैसे, जैसे मान लो इनिशियल वेलोसिटी पॉजिटिव है और एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव है, एक्सेलरेशन मैंने पॉजिटिव ले रखा है और शुरुआत से एक वेलोसिटी है जो पॉजिटिव है, तो initial velocity positive, intercept positive और स्लोप भी पॉजिटिव, ये लो बन गया। अब आपने बोला नहीं नहीं sir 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 rest से स्टार्ट करवा के दिखाओ और फिर एक्सेलरेशन पॉजिटिव दिखाओ। रेस्ट से स्टार्ट करना है, ये लो sir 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 initial velocity negative, acceleration positive, अच्छा ये लो, तो बनेगा स्ट्रेट लाइन, ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है, लेकिन कैसी स्ट्रेट लाइन बनेगा और कहां से स्टार्ट करेगा, that will be decided by initial velocity, और स्लोप कैसी होगी that will be decided by acceleration. Clarity है? तो इक्वेशन देख के स्ट्रेट लाइन तुम पढ़ के आए हो, स्ट्रेट लाइन और इक्वेशन को मैच कराओ, फिजिक्स मैथ्स का एमलगमेशन, फिजिक्स मैथ्स को मैच कराओ, यहाँ पे खेलना स्टार्ट करो। अब देखो अगर तुम्हारी मैथ्स थोड़ी सी ठीक कर दी थी मैंने, अगर शुरू में मैंने पैराबोला भी पढ़ा दिया, स्ट्रेट लाइन भी पढ़ा दिया, तो तुमको एक्सटी ग्राफ बनाने में मजा आ जाएगा। चलो एक्सटी ग्राफ सोचते हैं इसका कैसा बनेगा। पोजीशन टाइम ग्राफ, हाँ पोजीशन टाइम ग्राफ। तो अगर पोजीशन टाइम ग्राफ देखें तो इसके लिए मुझे एक्स और टी का रिलेशन चाहिए। एक्स और टी का रिलेशन इक्वेशन नंबर टू में छुपा है, कहीं दिखाता हूं। अगर मैं इसको लिखूं s equal to U T plus half A T square, right, और अगर s को मैं पुट कर दूं फाइनल माइनस इनिशियल, जैसे मैंने डिस्प्लेसमेंट को पहले भी पुट किया था फाइनल माइनस इनिशियल, तो अगर मैं इसको पुट कर दूं फाइनल माइनस इनिशियल और इनिशियल को उधर कुदा दूं तो ये कैसे दिखेगी? थोड़ा रीअरेंज करके लिख रहा हूं बच्चों, डरना नहीं, ठीक है। रीअरेंज करके हाफ ए टी स्क्वायर पहले लिख रहा हूं, फिर यू टी लिख रहा हूं और फिर एक्स नॉट लिख रहा हूं। इसको देखो जरा, देखो जरा, कैसी दिख रही है? सर क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक जैसी दिख रही है। और क्वाड्रेटिक के ग्राफ कैसे होते हैं? सर वो पैराबोला बोला था आपने। हाँ, इसका मतलब इसका एक्स टी ग्राफ पैराबोलिक होता है। अब वो पैराबोला कैसा बनेगा? जैसा कि मैंने एक्सेलेरेशन कैसे दिया है, पॉजिटिव। एक्सेलेरेशन देखो कहाँ है, टी स्क्वायर के सामने। और टी स्क्वायर के सामने क्या होता था, ए है, ए एक्स स्क्वायर। देखो तुम्हें कैसे दिखना चाहिए ये, a x square plus b x plus c, ऐसा दिखना चाहिए क्वाड्रेटिक। तो तुम्हें क्या पता था अगर ए पॉजिटिव है तो अपवर्ड पैराबोला बनेगा, इसका मतलब ये अपवर्ड पैराबोला बनेगा। और ये डिसाइड करेगा कि कहां से स्टार्ट करेगा। यहां से अगर एक्स नॉट पॉजिटिव है तो अपवर्ड ऐसा भी हो सकता है, अपवर्ड ऐसा भी हो सकता है, केवल ऐसे ही ऐसा, लेकिन बनेगा अपवर्ड पैराबोला खुशी खुशी, ध्यान रखिएगा, खुश रहेगा क्योंकि एक्सेलेरेशन पॉजिटिव है, खुश रहेगा क्योंकि एक्सेलेरेशन पॉजिटिव है, and it will be an upward parabola. Depending कि शुरू की वेलोसिटी क्या है, वो सारी बातें क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करके पता चलेगा कि एग्जैक्टली कैसा पैराबोला होगा, लेकिन अपवर्ड होगा हंड्रेड परसेंट, राइट। तो एक फीलिंग ले लो, तीन डांस स्टेप के प्रोसेस वो हैं, तीन डांस के स्टेप्स हैं, एक दो तीन, दोबारा करें, एक दो तीन। सर क्या है बताते हैं, एटी वीटी एक्सटी, ऐसी बनता है हमेशा, एटी वीटी एक्सटी। ये आपके तीन ग्राफ तैयार है सर। लेकिन अगर एक्सेलरेशन नेगेटिव हुआ तो, एक्सेलरेशन अगर नेगेटिव हुआ तो एटी बन जाएगा नीचे, वीटी आने लगेगा स्लोप में नेगेटिव, ऐसा भी, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, स्लोप नेगेटिव होने लगेगी, और एक्सटी अब रोने लगेगा, डाउनवर्ड पैराबोला। कुछ भी हो सकता है, मुझे नहीं पता कैसा पैराबोला, लेकिन डाउनवर्ड पैराबोला बनेगा, डिपेंडिंग इक्वेशन कैसी है, वो सारी बातें जैसे पैराबोला को देखते हो तो डाउनवर्ड पैराबोला लिख देते हैं, डाउनवर्ड पैराबोला, रोने लगेगा, sad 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 sad. Similarly यहां पर upward parabola, happy happy, upward parabola, happy happy, मैंने यहां लिख दिया है, हैप्पी बना दिया है मैंने, क्लियर है। तो इसके तीन स्टेप याद हो गए, तो इसके तीन स्टेप याद कर लो। अगर एटी नीचे है, अगर एटी नेगेटिव है तो एटी वीटी एक्सटी, तो पहला था एटी वीटी एक्सटी, वैसी एटी वीटी एक्सटी। तो ये तीन स्टेप अगर तुम्हें याद हो गए तो तुम्हें एटी वीटी एक्सटी हमेशा ध्यान रहेगा। अब बच्चों अगर आपको ये दोनों ग्राफ समझ में आ गए हैं तो मैं आपको कहता हूं ना कि आप ये मान के चलो, अपने अंदर ये फील करके चलो कि अब आप इतने कलाकार हो गए हो कि आप क्वेश्चंस भी सॉल्व कर सकते हो और साथ में जो कंडीशन मैं आपको दे दूं उसका आप ग्राफ भी ड्रॉ कर सकते हो। तो पहले एक काम करते हैं, थोड़े क्वेश्चन सॉल्व करते हैं and then take a condition and draw the graph, ठीक है। तो चलो पहले कुछ क्वेश्चन चटकाते हैं। तो मेरे पास एक, अ, JEE 2021 का मेंस का 2021 का एक क्वेश्चन है, आप लोग क्वेश्चन पढ़ लीजिए और हम लोग इसको मिलके सॉल्व करने वाले हैं। So the position, velocity and acceleration of a particle moving with constant acceleration. Dance के तीन steps, A T, V T, X T, वरना A T, V T, X T can be represented by, आपको बताना है कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहां पर देखते चलते हैं एक भी, इसको देखो एक्स टी वी टी, अरे एक्स, ये के बाद ये, एक्स टी के बाद वी टी, जबकि मैंने बताया था A T V T X T, तो एक्स टी के बाद वी टी मैच ही नहीं कर रहा, डांस स्टेप्स नॉट मैचिंग। तो आप याद रखिएगा ऐसे मैच कराना है आपको उल्टे में। तो ए टी तो सही था, ए टी तो सही था, वी टी स्ट्रेट होना चाहिए था और एक्स टी उड़ना चाहिए था, ये गलत हो गया, wrong wrong, first option wrong. चलो अगला देखते हैं, ए टी सही है, वी टी सही है, एक्स टी, अरे डांस के तीन स्टेप्स मैच कर गए। चलो अगला, ए टी वी टी, अरे यार ये स्टेप गलत कर दिया। <laughs> ए टी एक्सेलेरेशन पॉजिटिव के बाद वेलोसिटी नेगेटिव। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप बेसिक तरीके से पढ़ाई करते हैं तो आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आएंगे और आपको उनका आंसर ढूंढने में ज्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ेगी, बस केवल कॉन्फिडेंस रखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, अपने कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रांग रखना पड़ेगा, राइट। एक क्वेश्चन और ट्राई करते हैं जिसको हम बोलते हैं graph conversion question. Graph conversion question देखते हैं। If the velocity time graph has the shape, यहां पर एक वीटी ग्राफ बना हुआ है बच्चों जिसका शेप आपको नजर आ रहा है, what would be the shape of corresponding AT graph? आपको एटी ग्राफ का शेप बताना है। उल्टे स्टेप सोचने हैं, वीटी पहले से बनाए तो एटी सोचना है, वीटी पहले से बनाए तो एटी सोचना है, उल्टे स्टेप्स हैं। अब देखो वीटी ऐसा है तो इसका एटी कैसा होगा, नेगेटिव, और वीटी ऐसा है तो इसका एटी कैसा होगा, पॉजिटिव। खत्म हो गया सवाल। तो अगर वीटी नेगेटिव है तो एटी इसका पॉजिटिव होगा, सॉरी वीटी अगर ये नेगेटिव वाला, ये वाला वीटी अगर ऐसा है तो इसका एटी नेगेटिव होगा, नेगेटिविटी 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 नहीं, negative AT, negative AT. And similarly positive, तो पॉजिटिव एटी सीधा वाला सपाट वाला, पॉजिटिव एटी पॉजिटिव एटी पॉजिटिव एटी, बहुत ज्यादा इसने ऊपर नीचे कर दिया, पॉजिटिव एटी, खत्म। थर्ड सवाल, थर्ड आंसर इसका, राइट। तो जैसा मैंने कहा आप कॉन्फिडेंट रहिए, मैं आपसे बोल रहा हूं अगर आप पढ़ाई करते हो then you are awesome, you are awesome because you have completed a lecture, पहली बात। दूसरी बात, अब आप अपने अंदर इतना कॉन्फिडेंस जगा लीजिए कि जो भी कंडीशन आपको दी जाए आप उसका जवाब दे पाएंगे। अब कुछ लोगों को लग रहा होगा सर ये तो हवा में बात हो गई, जैसे आप एक आध बात बताओ, जैसे कैसे, जैसे मान लो तुम पेपर में बैठे, अब ये अपन है ना फ्रैंक बातें कर रहे हैं, अब यहाँ पर अपन कुछ पढ़ाई वाली बात मतलब है, बट अब मतलब कोई लिखी लिखाई बात नहीं है, अब केवल ऐसा है जैसे मान लो पेपर की एक कंडीशन ले लेते हैं ना, नौ से बारह बजे का पेपर चल रहा है या दो से पाँच का पेपर चल रहा है, आप बैठे हो पेपर में, शिफ्ट वन शिफ्ट टू जो भी शिफ्ट है आपकी, अब आपको एकदम वहाँ पे लिख के आया कि which of the following is a position time graph, क्योंकि डर किससे लग रहा है? पोजीशन टाइम से। ए टी वी टी तो सही है, ये एक्स टी साला कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे जा रहा है, ये दिमाग का कंफ्यूजन है। तो draw the X T graph if a particle is projected from a top of a tower, take ground as origin. अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे क्या पता नहीं क्या, आराम से क्या बोला मैंने, draw XT graph when a particle is projected from a top of a building, projected upward from a top of a building with some velocity, from some height, top of the building of course, taking ground as origin, इसको ground को origin ले लो, इसका XT graph बनाओ। अब पहली बात तो सबसे पहले, क्या ये मोशन अंडर ग्रेविटी है? Yes sir. क्या मोशन अंडर ग्रेविटी में एक्सेलरेशन कॉन्स्टेंट्स होते हैं? Yes sir. क्या एक्सेलरेशन नेगेटिव होते हैं? Yes sir. डाउनवर्ड पैराबोला बनेगा 100%। छूटते ही बोल दो डाउनवर्ड पैराबोला बनेगा। अगर तुम इससे ही ऑप्शन ढूंढ पाए या एलिमिनेट कर पाए, आधा काम तो तुम्हारा यहां हो गया। लेकिन इसके बाद भी अगर तुम नहीं नहीं सर एग्जैक्ट बता बनेगा, तो तुम एक काम करना, इसकी इक्वेशन लिख के देखना, कैसी वाली, S equal to U T plus half A T square. So S equal to U T plus half A T square. यहां पे एस को लिख लेना y माइनस वाई नॉट। क्यों वाई लिख रहा हूं? कि वाई एक्सिस पे चल रहा है। Y minus y naught equals to U T plus half A T square, और वाई नॉट को उधर कुदा देना, तो y equal to U T plus half A T square. अब एक्सेलेरेशन पुट करो, माइनस जी, एक्सेलेरेशन रास्ते भर क्या होता है, माइनस जी, तो minus half G T square, इसको आगे कर लो, ठीक है, थोड़ा शफल अप कर रहा हूं, इसको जंबल कर रहा हूं, आगे ला रहा हूं, प्लस यू टी, यू पॉजिटिव है, यू पॉजिटिव है, और plus height H naught, origin से ऊपर हो तो प्लस एच नॉट. तैयार हो गया पैराबोला का इक्वेशन। क्या तुमको एक क्वाड्रेटिक दिख रहा है? क्या तुमको इसमें A X square plus B X plus C का फीलिंग आ रहा है? अगर आ रहा है तो तुम ए देख के डाउनवर्ड बोल चुके हो कि डाउनवर्ड पैराबोला होगा, ये बात कंफर्म हो गई। एक्सेलेरेशन नेगेटिव देख के, माइनस जी देख के डाउनवर्ड पैराबोला होगा। और इसको देख के तुम बता सकते हो कि वाई एक्सिस को कहां कट किया, और रूट्स निकाल के तुम बता सकते हो कि तुम्हें एक्स एक्सिस को कहां कहां कट करना है या टच करना है। वैसे इतनी जरूरत नहीं है, तुम तो इतनी सी फीलिंग से ही ग्राफ बना सकते हो कि सर मुझे y को एच नॉट पे कट करना है और मुझे फाइनली पोजीशन को जीरो करना है, जमीन पे ही तो गिरोगे भाई साहब, राइट, और डाउनवर्ड पैराबोला बनाना है, खत्म, सवाल क्लियर हो गया। तो बच्चों इतना कॉन्फिडेंस अगर तुम्हारे अंदर है तो मतलब तुम अब सवालों को चटका लोगे।
ऐसी कुछ कॉन्सेप्ट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। मैं अगले वीडियो में फिर से ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट्स लेकर आऊँगा जो हमारे आईआईटी, JEE या नीट के एस्पिरेंट्स को बहुत परेशान करते हैं और इन कॉन्सेप्ट्स को जड़ से निपटाने का काम हम इस सीरीज में कर रहे हैं। बच्चों, अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ और क्वेरीज हैं या आपको कुछ अपने टॉपिक्स हैं जो आप सजेस्ट करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में उन टॉपिक्स को लिख सकते हैं। मैं कमेंट्स को पढ़ूंगा और उस हिसाब से अपने नेक्स्ट टॉपिक को डिसाइड भी करूंगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे साथ प्रैक्टिस करना चाहते हैं, आप हमारे लाइव लेक्चर्स में जुड़ना चाहते हैं, तो आप Theory of Physics का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर कोई भी बैच के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको कुछ प्रैक्टिस के लिए सवाल चाहिए, क्वेश्चंस चाहिए या आपको कुछ मॉड्यूल्स चाहिए या कुछ मटेरियल चाहिए तो you can download the application and वहां पर आपको सारी क्वेरीज आपकी सॉल्व कर दी जाएंगी। ठीक है, so thank you so much, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।